Good afternoon to all of you students. AEC plus पे सभी का स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल पर। <clears throat> कैसे हैं आप सभी लोग? और जैसा कि आप सभी लोग वेट कर रहे होंगे, चार बजे हमारा marathon सेशन होने वाला था, जिसके अंदर हम SSC je जो कि 15 नवंबर मॉर्निंग शिफ्ट फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर था उसका यहाँ पर कंप्लीट टेक्निकल सेक्शन का हम यहाँ पर एनालिसिस लेकर आए। Complete 100 questions with detailed solution. और इस marathon सीरीज के अंदर हम सभी क्वेश्चंस जो कि डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो मैं और विजय सर आपके साथ यहाँ पर पूरे हम जितने भी 100 क्वेश्चंस आए हैं 15 नवंबर 2020 की मॉर्निंग शिफ्ट को, उसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें और
गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। आप लोग जल्दी से मतलब, अ, वीडियो को जो है वो शेयर कर दीजिए so that we can start today's session.
Good afternoon to all of you students, good afternoon to all of you. Anupam good afternoon, Saurabh good good evening, Geetaram good afternoon. 15 November morning shift के पेपर का हम यहाँ पर टेक्निकल पार्ट का एनालिसिस करने जा रहे हैं। सभी लोग सेशन के अंदर जुड़ जाइए, आपके जो भी फ्रेंड्स हैं उन्हें भी शेयर कर दीजिए, जहाँ पर भी जिस भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं उन्हें भी इन्फॉर्म कर दीजिए। एक इंपॉर्टेंट सेशन SSC je 2023 के अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जैसा मैंने आपको बताया भी होगा कई बार सेशंस के अंदर कि एग्जाम की तैयारी करने के लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट है एग्जाम का पैटर्न समझना। और जनरल एग्जाम का पैटर्न कैसा होता है SSC je का वो तो हमें पता है कि पहले प्री है then mains है, और प्री के अंदर हमारा जो टेक्निकल है एंड नॉन टेक्निकल पार्ट से क्वेश्चंस आते हैं, 200 मार्क्स का पेपर है। बट जो मैं यहाँ पे एग्जाम पैटर्न की बात कर रहा हूँ वो है कि एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से आते हैं, क्वेश्चन का लेवल समझना इंपॉर्टेंट है उसकी तैयारी करने से पहले। सिक्स मंथ्स अक्टूबर में टेंटेटिवली एग्जाम शेड्यूल्ड है और सिक्स मंथ बाद अगर एग्जाम हो रही है तो एग्जाम का पैटर्न यानी क्वेश्चन का लेवल समझना इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर रीजनिंग आप जानते हैं, रीजनिंग का लेवल एक जैसा होता है, जो टॉपिक्स आ रहे हैं उसी टॉपिक से ज़्यादा आता है, जो कम आ रहे हैं उनसे कम ही क्वेश्चंस आते हैं। जनरल अवेयरनेस आप जानते हैं जो पार्ट है फिक्स चीज़ें हैं वहाँ से कुछ चीज़ें आती हैं, जो करंट अफेयर वाली चीज़ें हैं वहाँ से कुछ नया पार्ट आता है। बट बात जब हम टेक्निकल की करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास civil engineering में टोटल ट्वेल्व सब्जेक्ट्स हैं।
Structural engineering part, non structure portions, other हमारे पास डिजाइनिंग सब्जेक्ट्स हैं, सभी से क्वेश्चंस आते हैं। कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कम इंपॉर्टेंट है, कहाँ से कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप जानते हैं जब हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं जैसे कि SSC JE, तो हर साल कुछ ना कुछ पैटर्न में मॉडिफिकेशंस होता है। और ये सब चीज़ें हमें कहाँ से मालूम चलेंगी? जब हम उस प्रीवियस एग्जाम के पेपर को लेकर उसका एनालिसिस करेंगे। और उसी एनालिसिस के लिए हम ये सेशन आपके पास लेकर आए हैं जिसमें हम कंप्लीट 100 मार्क्स सभी सब्जेक्ट्स का यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। So Sheetal good afternoon, Rohit good afternoon, Kiresh, Iqbal good evening. चलिए तो सेशन को स्टार्ट करें विजय सर?
बिल्कुल करते हैं सर, बिल्कुल।
अपन स्टार्ट करते हैं सेशन को, है ना। बच्चे आते रहेंगे और बच्चे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देंगे।
हम्म, ठीक है। सो let us start. हम लोग स्टार्ट करते हैं directly from the discussion of the technical questions. तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं हमारे पास, अ, पहला क्वेश्चन है, the hydraulic mean depth of a circular sewer of internal diameter 100 centimetre running in fully occupied cross section is given by. तो जब हाइड्रोलिक मीन डेप्थ की बात चल रही है यहाँ पर, तो ये हाइड्रोलिक मीन डेप्थ को जब आप समझते हैं तो हाइड्रोलिक मीन डेप्थ का मतलब हमारे पास होता है, हमारे पास weighted area upon weighted perimeter, weighted area upon weighted perimeter. अब अगर आप लोगों ने क्लास में पढ़ा है तो चाहे वो हमारे पास फुल फ्लो कंडीशन में हो या चाहे वो हमारे पास हाफ फुल कंडीशन में हो, दोनों ही केस में the hydraulic mean depth comes out to be D by four के बराबर। हमें इंटरनल डायमीटर 100 एम एम, 100 सेंटीमीटर दे रखा है, तो हमारे पास this would come out to be as 100 centimetre by 4 would come out to be as 25 centimetre. Question बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होते, बस खाली लॉजिक हमें सही टाइम पर अगर हम सही दिशा में सोच पाए तो हमारा क्वेश्चन हमेशा सही जाएगा। ठीक है, so it is going to be 25 centimetre के बराबर। The another question that we have, अच्छा ये चीज आप ध्यान रखिएगा कि जब भी यहां से कोई क्वेश्चन बनेगा तो क्वेश्चंस के बनने के चांसेस इन सारे पैरामीटर से ज्यादा होते हैं। तो कभी भी आप रिवाइज कर रहे हो, रिवाइज करते वक्त अगर इन पैरामीटर्स को नहीं रिकॉल कर पा रहे हैं तो ये इंपॉर्टेंट है, आप इनको शॉर्ट नोट्स में डालें और इनको बढ़िया तरीके से हमेशा पैरामीटर को याद रखें। इन्हीं पैरामीटर्स में जब आप अल्फा को, जब आप थीटा को 180 डिग्री रख देते हो, आपका सेंट्रल एंगल, तो ये सारे पैरामीटर क्या बन जाते हैं, क्या इनके प्रोपोर्शनेट रेशियो बन जाते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, आप उसको हमेशा ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, on to the next question.
So this is the question from, uh, steel. ठीक है,
This question is from steel structure. Question जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो है according to IS code 800 2007 in the designing of the steel structure and particularly tension member से क्वेश्चन है, using bolted connection the net area required to carry the design load, net area required to carry the design load is given by four options हमारे पास हैं। एफ यू हमें दे रखा है, यहाँ पर यील्ड स्ट्रेस इन्होंने बोल रखा है, जबकि हम जानते हैं कि एफ यू जो है उसका सिंबल है, अ, एफ यू का मतलब है अल्टीमेट स्ट्रेस और यील्ड स्ट्रेस का सिंबल है एफ वाई, ठीक। और नेट एरिया जो है ए एन दे रखा है, net area cross sectional area required. So ये हमारे पास चार ऑप्शन है, A N equal to T U upon F U upon one point five, A N equal to T U upon F U upon one point two five, A N equal to T U into F U upon one point five and A N equal to T U into F U upon one point two five. So ये हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो क्या इसमें सही, देखिए अगर मैं यहाँ पर बात करूं कि हमें इसमें, आ, नेट स्ट्रेंथ बतानी है, net design strength of member बताना है, तो उसका जो फॉर्मूला होगा बच्चों वो क्या होगा, नेट एरिया इनटू क्या होगा, एफ यू होगा, अपॉन क्या होगा, गामा एम डब्ल्यू होगा, इनटू क्या होगा, 0.9 होगा। ये हमें पता है। नेट एरिया को हमने ए एन से रिप्रेजेंट कर दिया, this will be our F U, this will be 1.25 and this will be 1.5 and into 0.9। So अगर अब हम यहां से देखें तो क्या करेक्ट पैटर्न बन सकता है उसको हम समझें। सो, <clears throat> यहां पर टी यू हमें क्या निकालना है, ए एन निकालना है, तो ए एन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टी एन या जो भी हमारी strength divided by F U divided by 1.25 आ जाएगा। क्लियर है? यानी टी यू के अपॉन में आएगा F U upon 1.5, T U upon F U upon 1.25। तो हमें यहाँ पे शॉप कंडीशन, जब मैंने आपको क्लास में कई बार बताया, जब हमें मेंशन नहीं है, देखिए ये वाला ऑप्शन तो गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर क्या बोला है, टी यू इंटू स्ट्रेंथ, जबकि लोड अपॉन क्या होगा, स्ट्रेस होगा, तभी एरिया आएगा। सो ये दो ऑप्शन तो हम डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हैं। अब बच जाते हैं ये दो ऑप्शन, हमें यहाँ पर नहीं पता है तो हम शॉप कंडीशन के लिए जाएंगे, इसलिए 1.25 is the correct option. So second हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। अगला हमारा क्वेश्चन है the machine which transfer a power input example from an electric motor into a hydraulic power output is known as. आप लोग साथ में ये भी लिखते चलिए कि जो क्वेश्चन है वो किस टॉपिक से पूछा गया है, तो एक आपका भी एनालिसिस यहाँ पर कवर हो जाएगा, साथ साथ में आप लिखते चलिए। तो हमारा जो ये अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, ये हमारा हाइड्रोलिक मशीनरी, टर्बो मशीनरी से क्वेश्चन यहाँ पर है और इसमें पूछा गया है कौन सी मशीन है जो पावर इनपुट को हाइड्रोलिक पावर आउटपुट में कन्वर्ट करती है। तो यहाँ पर कुछ बच्चों ने आंसर बताया है, अनुपम मिश्रा, इकबाल, क्या इसी के लिए आंसर है आपका? देखिए इसका जो सही आंसर है बच्चों वो है हमारे पास पंप। क्लियर है? क्यों पंप आंसर है? क्योंकि जो पावर इनपुट को अगर हाइड्रोलिक पावर आउटपुट में कन्वर्ट कर रहा है तो उसे हम पंप बोलेंगे। और ऐसा कोई पर्टिकुलर मशीन या डिवाइस जो हमारे पास हाइड्रोलिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करे, कौन सी एनर्जी? हाइड्रोलिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करे, ऐसा पूछा जाए तो हम आंसर तब क्या बोलेंगे? टरबाइन बोलेंगे। इस क्वेश्चन में क्या बोला है? पावर इनपुट को हाइड्रोलिक पावर आउटपुट, तो जनरली हम उस पर्पस के लिए किसको यूज करते हैं? पंप को यूज करते हैं। पानी को अगर ऊंची हाइट पर हमें भेजना है तो हम पंप का यूज करते हैं, टरबाइन का यूज नहीं करते। टरबाइन किस लिए काम आता है? हाइड्रोलिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए। So this is our third question. ये यहाँ पर है hydraulic machine which convert mechanical energy into hydraulic energy are called pump, and turbine वह है जो आपका <clears throat> वाटर एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा। नेक्स्ट अगला है consider the following statement regarding the standard measurement books and ordinary measurement book. Standard measurement book and ordinary measurement book, ये क्वेश्चन यहाँ पर एस्टिमेशन कॉस्टिंग या क्यूएससी से क्वेश्चन है। और जैसा कि हम जानते हैं मेजरमेंट बुक जिसका जो फॉर्म नंबर होता है वो कितना होता है? फॉर्म नंबर मेजरमेंट बुक का 23। तो उसमें कुछ सेट्स ऑफ तरीके होते हैं लिखने के, हम किस तरह से उसमें एंट्री कर रहे हैं डेटा की। तो दो प्रकार की मेजरमेंट बुक होती है, एक होती है ऑर्डिनरी बुक और एक होती है ऑर्डिनरी मेजरमेंट बुक और एक होती है स्टैंडर्ड मेजरमेंट बुक। तो उन दोनों के बारे में स्टेटमेंट, स्टेटमेंट को रीड आउट करते हैं। पहला है standard measurement book show only the measurement of building works. Second statement है ordinary measurement books are use for purpose of checking the bills of contractor while standard measurement book are helpful in preparing repair estimates. Third statement है ordinary measurement books are the numbered alphabetically while measurement books are numbered numerically. देखिए ये जो दोनों यहाँ पे स्टेटमेंट है टॉप के फर्स्ट एंड सेकंड, ये दोनों स्टेटमेंट जो है हमारे करेक्ट हैं, यानी हमारा जो सही आंसर है वो है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, मतलब A option is the correct option. क्योंकि जो ऑर्डिनरी मेजरमेंट बुक है और जो स्टैंडर्ड मेजरमेंट बुक है, इन दोनों में हम जब डेटा को एंटर करते हैं कितना डेली का वर्क हो रहा है, और ये चीजें हमें कहाँ पे काम आती है, रिपेयर और एस्टिमेट वर्क्स के लिए काम आती हैं। ऑर्डिनरी के अंदर जो भी डेली वर्क होते हैं उनको हम एंटर करते हैं, और जो स्टैंडर्ड मेजरमेंट बुक है उसमें कुछ स्पेशल वर्क आते हैं या रिपेयर के लिए वो उस कंडीशन में उसका डेटा हम स्टैंडर्ड मेजरमेंट बुक के अंदर रिकॉर्ड करते हैं। तो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं कि इसमें हम न्यूमेरिकली करेंगे, इसमें हम अल्फाबेटिकली करेंगे, इसलिए जो थर्ड स्टेटमेंट है वो गलत हो जाता है। तो सही स्टेटमेंट हमारे पास क्या होगा, फर्स्ट एंड सेकंड, इसलिए A is the correct option. Clear है? मैं आपको बता रहा हूं ऑर्डिनरी में हम क्या करेंगे, जो हमारा नॉर्मल वर्क है उसकी हम एंट्री करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। और स्टैंडर्ड मेजरमेंट बुक के हम ऐसे कुछ रिपेयर वर्क्स वगैरह जो आ जाते हैं, रिपेयर एस्टिमेट बनाने के लिए जो उन चीजों की जरूरत पड़ेगी उनको हम एंट्री स्टैंडर्ड मेजरमेंट बुक के अंदर करेंगे।
चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पर चलते हैं। The length of one rail is 15 metre and the number of sleeper पर रेल लेंथ इज 22। ये क्वेश्चन रेलवे इंजीनियरिंग का है।
चलिए वैसे SSC JE के अंदर रेलवे के क्वेश्चंस मतलब बहुत रेयर चांसेस है कि देखने को मिलते हैं, but this time SSC is introduce 2 से 3 क्वेश्चन पूछे रेलवे के, जो कुछ ही बच्चे अटेम्प्ट कर पाए हैं। कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होता, बहुत आसान सा है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। जब हम रेलवे में बात करते हैं हमारे पास on to the sleeper density, तो स्लीपर डेंसिटी जो हमारे पास दे रखी होती है वो स्लीपर डेंसिटी का फॉर्मूला बनता है एम प्लस एक्स, जहां पर एम का मतलब होता है हमारे पास लेंथ ऑफ रेल, कितनी हमारे पास रेल की लेंथ है। ब्रॉडगेज के लिए हमारे पास ये जो रेल लेंथ निकल कर आती है आती है 12.8 के बराबर, कंसिडर्ड टू बी 13, और वहीं पर मीटर गेज के लिए हमारे पास निकल कर आती है 11.89 कंसिडर्ड टू बी 12, मतलब 12 मीटर और 13 मीटर लेके चला जा सकता है। अब यहां पर डिपेंड करता है हमारे पास कि ये एक्स क्या है, ये एक्स की वैल्यू रेंज कर सकती है फ्रॉम 3, 4, 5, 6, 7 कहीं तक भी हमारे पास रेंज कर सकती है, वो डिपेंड करता है क्या फॉर्मूला यूज हो रहा है। अब अगर हमें यहां पर दे रखा है कि the length of one rail is 15 metre and the number of sleepers पर रेल इज 22, मतलब स्लीपर डेंसिटी आपको दे रखी है, एक रेल पे टोटल मिलाकर 22 स्लीपर दे रखे हैं, और आपके पास यहां पर जब किसी भी टाइप ऑफ रेल की बात नहीं की गई है कि ब्रॉड गेज है मीटर गेज है, तो हमें ब्रॉड गेज लेके चलना पड़ेगा। If we take up the broad gauge, तो ब्रॉड गेज लेके चलते तो हमारे पास 13 मीटर लेंथ निकल कर आती है, 13 मीटर लेंथ निकल कर आती है, 13 प्लस एक्स, तो हमारे पास this x would come out to be S, क्या निकल कर आ जाएगा हमारे पास यहां पर, हमारे पास, अच्छा इन्होंने लेंथ ऑफ रेल तो खुद दे दी है इसके अंदर, हमें वही लेके चलनी पड़ेगी। तो हमारे पास ये 13 की जगह हमें 15 मीटर ऑलरेडी दे दिया है, तो यहाँ पर हमारे पास एक्स आ जाएगा 22 माइनस 15, which is coming out to be 7 के बराबर। तो पहली चीज तो ये कि हमारे पास हमारे इस क्राइटेरिया के अंदर कौन से वाले फॉर्मूले से हम स्लीपर डेंसिटी निकालेंगे, उसमें से ये कंफर्म हो जाता है कि ये तो गलत हो गया और ये गलत हो गया। अब m plus seven यहां भी है, m plus seven यहां भी है। हम ये चेक कर लेते हैं कि हमारे पास कितनी, find the number of sleepers required for the construction of 525 metre के ट्रैक के लिए। तो अगर पूरा ट्रैक 525 मीटर का है, ध्यान से समझिएगा, अगर पूरा ट्रैक 525 मीटर का है तो मेरे पास नंबर ऑफ रेल्स कितनी आएंगी, कितनी पटरियां मुझे लगेंगी। तो सिंपल सा फंडा है, 525 मीटर का ट्रैक है और हर एक जो हमारे पास रेल है वो 15 मीटर की है, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, this is going to be near about, ये वैल्यू हमारे पास लगभग लगभग आएगी कुछ 15, 525, 35 के बराबर आएगी ये value. Total number of rail 35 लगेगी, एक रेल के नीचे टोटल 22 स्लीपर बिछ रहे हैं, तो 35 रेल के नीचे कितने स्लीपर बिछेंगे हमारे पास, तो उससे हमारे पास निकल कर आ जाता है number of sleeper Would come out to be कितने नंबर ऑफ रेल हो गए, ये हो गए 35, और हर एक रेल में, हर एक रेल के नीचे 22 हमारे पास स्लीपर्स बिछाए जा रहे हैं, तो 35 इंटू बाईस। अब 35 इंटू बाईस करना मतलब 35 इंटू बीस कर लो तो बनता है 700 के बराबर, और फिर 35 इंटू दो कर लो तो बनता है 70 के बराबर। तो नियर अबाउट हमारे पास आंसर 770 के बराबर आएगा, which is going to be this correct answer. तो डी आंसर जो है वो इसके लिए सही निकल कर आ जाएगा। ठीक है, fine, fourth is the correct answer. अगला क्वेश्चन है हमारे पास फ्रॉम दी फ्लूइड मैकेनिक्स।
देखिए क्वेश्चन है, अ प्लेट है at a distance of 0.03 mm from a fixed plate moves at a distance of 0.8 meter per second and requires a force of 1.5 newton per meter square area of the plate. Determine the dynamic viscosity of liquid between the plates. है ना, एक बार आप लोग भी इसको ट्राई करें। मैं यहाँ पर आपको अप्रोच बता रहा हूँ, क्वेश्चन की अप्रोच क्या है। हमारे पास एक फिक्स्ड प्लेट है यानी स्टेशनरी प्लेट है, यानी इसकी वेलोसिटी कितनी है, जीरो। इसके ऊपर एक टॉप प्लेट है और जो टॉप प्लेट है ये मूव कर रही है with velocity 0.8 metre per second. This is the question. यहां पर एक फ्लूइड फील्ड इनके बीच में और इनके बीच में जो यहां पर ये गैप है, this gap is 0.03 mm। Clear? ये हमें गैप दे रखा है। यहां पे इस फ्लूइड की जो विस्कोसिटी है वो हमें पता करना है। अगर फोर्स हमें दे रखा है वो है 1.5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब इसमें कंफ्यूजन ये होगा कि एरिया यहां पर दिया नहीं है, तो आपको समझना है यहां पे बोला इन्होंने फोर्स है, क्वेश्चन में लैंग्वेज ऐसी है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, बट ये यूनिट किसकी है, ये यूनिट तो स्ट्रेस की है, मतलब this is nothing but this is the shear stress. उन्होंने शियर स्ट्रेस का मतलब ही क्या है, फोर्स पर यूनिट एरिया। तो अगर वो फोर्स बोलकर पर यूनिट एरिया बोल रहे हैं दैट मींस वो शियर स्ट्रेस है। अब हमारे पास यहां पर इसमें फॉर्मूला क्या हो जाएगा, shear stress is equal to mu into D U upon D Y. तो यहां पर हमें म्यू निकालना है, shear stress into D U, D U, D Y ऊपर आ जाएगा और डी यू आ जाएगा नीचे, ये हमारे पास विस्कोसिटी का फॉर्मूला बन जाएगा। शियर स्ट्रेस हमें कितना दे रखा है यहाँ पर 1.5, तो ये हो गया हमारे पास शियर स्ट्रेस 1.5। वेलोसिटी हमें कितनी दे रखी है, वेलोसिटी दे रखी है 0.8, तो ये हो गई यहाँ पर 0.8 और लास्ट में आ जाएगा यहाँ पर हमारे पास वेलोसिटी हमें नीचे रखनी है, वेलोसिटी नीचे आएगी तो दिस इज 0.8 और यहां पर आएगी डिस्टेंस, गैप कितना है, तो गैप है 0.03 mm, उसको हम मीटर में पुट करेंगे तो 0.03 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, क्योंकि ये भी हमारे पास मीटर में है और ये भी हमारे पास मीटर पर सेकंड में है, तो गैप भी हम किसमें रखेंगे, मीटर में रखेंगे। 0.03 एम एम है, मीटर में करेंगे 10 की पावर माइनस थ्री। तो यहाँ पर हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा बच्चों, इसकी विस्कोसिटी आ जाएगी। अच्छा, विस्कोसिटी के हमारे पास जो फाइनल आंसर आएगा उसकी यूनिट क्या बनेगी हमारे पास, न्यूटन पर मीटर सेकंड, ये हमारे पास यूनिट बनेगी। इसको सॉल्व करेंगे सो फाइनल आंसर जो आएगा हमारे पास वो आएगा 56.25 इंटू टेन की power minus six newton second पर मीटर स्क्वायर। ये न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर आएगा, न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर यानी पास्कल सेकंड। इसमें फाइनल हमारा ये आंसर आएगा क्योंकि हमने इसको एसआई यूनिट में कन्वर्ट कर लिया है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन इज अगेन, मैंने जैसे कहा आपसे रेलवे से क्वेश्चन जनरली बहुत कम पूछे जाते हैं, but this is again a question. Station और यार्ड से क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन बहुत आसान सा है, पूछा गया है फ्लैट ग्रेविटेशनल या हम्प यार्ड किस लिए बेसिकली हमारे पास किस टाइप का हमारे पास ये यार्ड को रिप्रेजेंट करता है। तो पहले तो समझना है व्हाट इज यार्ड। यार्ड मतलब वो जहाँ पर हमारे पास रेलवे के कई सारे अलग-अलग तरह के हमारे वैगन्स या लोकोमोटिव्स या ट्रेन्स को जो है वो रखा जाता है। तो उस केस में हमारे पास लोकोमोटिव यार्ड होता है लोकोमोटिव्स को रखने के लिए, मतलब जितने भी इंजन को रखने के लिए। एक होता है मार्शलिंग यार्ड, मतलब कि जब आप कोई अलग-अलग तरह की ट्रेनें, अलग-अलग इंजन को अलग-अलग ट्रेनों के साथ जोड़ते हैं, अलग-अलग डिब्बों को अलग-अलग ट्रेनों के साथ जोड़ते हैं, तो जब बहुत सारे हमारे पास अलग-अलग तरह की ट्रेन्स को रिसीव करना, उनकी सॉर्टिंग करना और उनको सॉर्ट करने का फिर डिपार्चर कर देना, ये जो पूरा काम होता है जिस जगह पर, उसे बेसिकली मार्शलिंग यार्ड कहा जाता है। और ऐसा करने के लिए हमें उस मार्शलिंग यार्ड बनाने के बहुत सारे अलग-अलग तरीके होते हैं। और वो मार्शलिंग यार्ड बनाने का एक तरीका है फ्लैट, फ्लैट यार्ड, एक बनता है ग्रेविटेशनल यार्ड, एक बनता है हम्प यार्ड। मतलब जहाँ पर आप, अ, यूज करते हैं ग्रेविटेशनल मतलब स्लोप का, जिससे कि आपके पास इजी मूवमेंट हो अपने वैगन्स का। तो आंसर हमारा मार्शलिंग यार्ड रहेगा। फ्लैट ग्रेविटेशनल और बम्प, अ, सॉरी, हम्प यार्ड किसके प्रकार है? एक होता है हमारे पास बेसिकली पैसेंजर यार्ड, एक होता है कोचिंग यार्ड, एक और हमारे पास होता है which is basically referred as the sick yard, जो बिल्कुल डब्बे खराब हो जाते हैं या कोई भी चीज खराब हो जाती है जिन्हें कंप्लीटली डिस्कार्ड कर दिया जाता है, उन्हें सिक यार्ड में रखा जाता है। तो ये पाँच तरह के हमारे पास यार्ड्स होते हैं, चार यहाँ लिखे हैं, एक आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए ये रहे हमारे पास passenger yard, coaching yard, locomotive yard, marshalling yard के तीन अलग-अलग टाइप्स। और एक और आप ध्यान रखिएगा, not mentioned here, that is basically the sick yard. So that is much more important. अगर इतना जान लेते हैं तो भी हमारे लिए मोर देन इनफ है।
ये जितना भी जो कंटेंट साथ में दिया गया है ये पीपीटी आपके साथ सेशंस के बाद शेयर कर दी जाएगी, तो ये कंटेंट भी आपको वहाँ से मिल जाएगा। अब हम चलते हैं हमारा जो एट्थ क्वेश्चन है जो कि आरसीसी पर है, मिक्स डिजाइन से क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कि while designing a concrete mix if 5% of the results are allowed to fail below the characteristic strength and if the assumed standard deviation is 6 megapascal, then what will be the target mean strength of M40 grade concrete? हमें टारगेट मीन स्ट्रेंथ बताना है, जिसका हमारे पास सिंबल क्या होता है बच्चों, एफ एम। फॉर्मूला क्या होता है इसका, एफ एम बराबर F C K plus one point six five into standard deviation. एक बार कैलकुलेट करें सभी लोग। हमें ग्रेड ऑफ कंक्रीट दे रखा है एम फोर्टी, मतलब कि एफ सी के यहां पर कितना हो जाएगा 40 मेगापास्कल। स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है वो भी हमें दे रखा है यहां पर 6, तो सिग्मा की वैल्यू हमें दे रखी है 6 मेगापास्कल। तो इसको कैलकुलेट करना है, यहाँ पे फॉर्मूले में आपको फिट करना है 40 प्लस 1.6 इंटू 6 कितना आएगा बताइए फटाफट। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आंसर आएगा लगभग 49.6 मेगापास्कल। और अगर हम ऑप्शंस को देखें तो यहां पर 60, 53, 50 एंड 56 यहां पर आंसर्स हैं। तो हम किसके साथ जाएंगे फिर? सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा बच्चों? सही आंसर हो जाएगा हमारा 50, 49.6 है तो नियर अबाउट किसके आ जाएगा 50। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है the failure plane in the direct shear test is. आप सॉइल के शियर स्ट्रेंथ डिटर्मिनेशन के लिए टेस्ट हमने पढ़े हैं, ट्राइक्सियल टेस्ट होता है, ठीक है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट होता है, डायरेक्ट शियर टेस्ट होता है, जिसके कई सारे लिमिटेशंस भी हैं, ड्रॉबैक्स भी हैं, बट ये सबसे बेसिक जो हमें अप्रोच देता है शियर स्ट्रेंथ डिटर्मिनेशन के टूवर्ड्स वो है direct shear test. Direct shear test में आपने अरेंजमेंट देखा होगा, इस प्रकार से हमारे पास अरेंजमेंट होता है, यहाँ पे एक बॉक्स होता है जिसके अंदर हम सॉइल स्पेसिमेन को रखते हैं। क्लियर है? लोड के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये ऐसा मूव होता है, ये वाला जो बॉक्स है ये वाला फिक्स्ड होता है। तो इसमें जो फेलर प्लेन है इसका एक लिमिटेशन ही है, ड्रॉबैक है कि इसमें जो फेलर प्लेन है वो पहले से प्री डिफाइंड होता है, जो कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि सॉइल का जो फेलर प्लेन है वो पहले से प्री डिफाइंड नहीं हो सकता, वो जो वीकेस्ट प्लेन होगा उस पर फेल होगी। बट यहां पर ये इसका लिमिटेशन है कि प्री डिफाइंड होता है, वो कौन सा प्लेन है ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। Weakest major plane, horizontal plane, principal vertical plane और मेजर वर्टिकल प्लेन। तो क्या सही आंसर होगा इसका? यहां पर इकबाल आंसर बोल रहे हैं 2, गुड। देखिए इसका जो सही आंसर है बच्चों वो क्या हो जाएगा, डायग्राम से भी अगर आपको दिख रहा है तो जो प्री डिफाइंड प्लेन है वही यहाँ पे वीकेस्ट प्लेन हो गया, और वो कौन है, हॉरिजॉन्टल प्लेन है। चलिए बच्चों तो अब बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is again a question from steel structure. According to IS code 800 2007, the beam shall be designed and checked for. Beam किस चीज के लिए डिजाइन की जाती है, चेक की जाती है। तो ऑप्शंस यहां पर जो हमारे पास है वो stiffness, bending, shear strength and buckling. एक ऑप्शन है बकलिंग, अगला है बेंडिंग स्ट्रेंथ ओनली और एक है स्टीफनेस। तो अगर अब यहां पर इन्होंने स्टील का रेफरेंस दिया है, अगर नहीं देते सिर्फ बीम के बारे में बोलते तो हम क्या बोल सकते हैं, bending strength and shear force. और अगर एक ऑप्शन है और सिर्फ बेंडिंग स्ट्रेंथ तो फिर हम उसके लिए जाएंगे, बट इन्होंने साफ साफ बता दिया एज पर IS code 800 2007। अब स्टील के अंदर हम जो बीम्स पढ़ते हैं वो तो रोल्ड बीम की डिजाइनिंग पढ़ते हैं, दूसरा हम यहाँ पर पढ़ते हैं बिल्टअप बीम की डिजाइनिंग पढ़ते हैं, और एक हम यहाँ पर जो पढ़ते हैं वो प्लेट गर्डर पढ़ते हैं। प्लेट गर्डर भी हमारी स्टील की बीम्स है which are fabricated on the field itself using 3 plates. Clear? तो इसमें यहां पर अगर हम इन दोनों की बात करें तो बेंडिंग मोमेंट और शियर फोर्स है। यहां पर आप जानते हैं ये ज्यादा डेप्थ के लिए हम प्रोवाइड नहीं करते, ना लंबे स्पान के लिए, तो इनमें हम स्टीफनेस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं लेके आते। बट आप जानते हैं प्लेट गर्डर के अंदर बेंडिंग मोमेंट, शियर फोर्स और स्टीफनर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं, यानी स्टीफनेस का भी कॉन्सेप्ट इसमें लगाना पड़ता है, क्योंकि इनकी डेप्थ ज्यादा होती है, लंबे स्पान के लिए इस्तेमाल करते हैं। आपको पता होगा रोल्ड बीम कितने स्पान के लिए यूज करते हैं, 5 मीटर तक के स्पान के लिए। बिल्टअप बीम हम यूज करते हैं 5 से 15 मीटर तक के स्पान के लिए, और प्लेट गर्डर हम यूज करते हैं 15 से 50 मीटर तक के स्पान के लिए। क्लियर है? बिल्टअप बीम कहां से कहां तक है, 5 से 15, और रोल्ड बीम कहां तक है, 5 मीटर तक के स्पान के लिए हम यूज करते हैं। तो चूंकि लंबे स्पान पे यूज कर रहे हैं, डेप्थ ज्यादा होगी तो स्टीफनेस भी देखना पड़ेगा। तो what will be the correct option? The correct option from this four will be stiffness, bending strength and buckling. इन तीनों चीजों के लिए हमें स्टील की बीम्स को डिजाइन करना पड़ेगा। चलते हैं बच्चों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज लेवलिंग। तो ये सर्वेइंग क्वेश्चन है, विजय सर से आप डिस्कस करें इस क्वेश्चन को।
चलिए तो बात करते हैं, क्वेश्चन दे रखा है हमारे पास, levelling in which staff and readings and the distance between the points is required is called. देखो कॉन्सेप्ट बहुत, अ, सिंपल सा है। अगर आप किसी ग्राउंड पर कोई एक पोजीशन पर आप अगर अपने लेवलिंग डिवाइस को रखकर आप अलग-अलग पॉइंट्स पर रीडिंग लेते हैं अगर आपके पास ये निर्धारित नहीं होता कि पॉइंट्स के बीच में दूरी कितनी कितनी होनी चाहिए, अगर ये निर्धारित नहीं होता कि कितनी कितनी दूरी होनी चाहिए, तो ये बेसिकली हमारे पास एक सिंपल सा मेथड कहलाता है which is basically referred as fly levelling. क्या कहलाता है ये? ये कहलाता है फ्लाई लेवलिंग। अगर मुझे जरूरत है, अगर मुझे जरूरत है कि मुझे एक प्रोफाइल बनाना है, तो प्रोफाइल के लिए what I need to do is, मुझे मेरे इंस्ट्रूमेंट को सेटअप करने के बाद मुझे जरूरत है कि मैं एक प्री डिफाइंड पॉइंट्स पर ही अपनी सर्वेइंग करते चले जाऊँ, लेवलिंग करते चले जाऊँ। अगर ये डिस्टेंस हमारे पास कंप्लीटली फिक्स हो जाता है तो ऐसे टाइप की सर्वेइंग हमारे पास प्रोफाइल लेवलिंग कहलाती है। अगर आप कभी लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन के अलावा अगर लेटरल डायरेक्शन में भी जाते हैं तो वो बेसिकली हमारे पास क्रॉस सेक्शन लेवलिंग कहलाती है। अगर आप ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले का इस्तेमाल कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस और वर्टिकल डिस्टेंस निकालने के लिए, तो वो ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग कहलाती है। Auto levelling, auto levelling is nothing but auto level की मदद से करने वाली लेवलिंग को ऑटो लेवलिंग कहा जाता है। ठीक है, very good, very good Shivam, very good. चलिए, तो coming on to the next part, in a level crossing the canal, question is from irrigation. किसी कैनाल और किसी ड्रेनेज के मीट करने पर अगर क्रॉसिंग हमारे पास सेम लेवल, मतलब जब लेवल क्रॉसिंग होती है तो लेवल क्रॉसिंग में हमारे पास कोई एक हमारा कैनाल जब किसी एक ड्रेनेज को अगर क्रॉस करता है तो दोनों ही हमारे पास सेम लेवल पर क्रॉस करती है तो लेवल क्रॉसिंग बनता है। अगर दोनों का लेवल अलग-अलग होता है तो we might get, उसके, उस कंडीशन में हमें मिल जाता है क्या क्या हमें मिलता है, या तो एक्विडक्ट मिलेगा या साइफन एक्विडक्ट मिलेगा, या हमें मिलेगा हमारा कैनाल साइफन, या हमें मिलेगा सुपर पैसेज। तो इन चारों में से हमारे पास कोई भी एक ऑप्शन हो सकता है, but here the answer would be at the same level. ये देखो हमारे पास जब कैनाल ड्रेनेज के ऊपर से पास कर रहा है तो दो ऑप्शन मिलते हैं, जब हमारा ड्रेनेज कैनाल के ऊपर से पास कर रहा है तो फिर दो, दो ऑप्शन मिलते हैं। अगर दोनों हमारे पास सेम लेवल पे जा रहे हैं तो हमारे पास उस केस में either it is a level crossing और it is basically inlet and outlet. Level crossing पे ही इनलेट और आउटलेट हमारे पास जो है वो उसी वक्त प्लान कर लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास सेम, बहुत बढ़िया, very good Yachika, very good Shivam, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है हमारे पास सर्वेइंग से है फिर से, for a close pentagon traverse, close pentagon traverse है, अगर क्लोज पेंटागन ट्रेवर्स है तो फंडा बहुत सिंपल सा है हमारे पास। अगर हम बात करें हमारे पास क्लोज ट्रेवर्स के लिए जो सम ऑफ एंगल्स है, जो समेशन ऑफ एंगल्स होता है हमारे पास, अगर हम इंटीरियर की बात करते हैं तो इंटीरियर के केस में हमारे पास कंडीशन बनती है two N minus four into ninety degree के बराबर। अब जब आपसे बोला गया है कि आपके पास the sum of the measured angles came out to be 545 degree के बराबर, कितना 545 डिग्री के बराबर, तो सम ऑफ एंगल्स अगर 545 डिग्री के बराबर आ रहा है, जो कि हो सकता है गलत भी हो, लेकिन 540 के आसपास कोई एक वैल्यू अगर आपको पता हो तो that is basically 540 डिग्री के बराबर हमारे पास इंटीरियर एंगल निकल आता है, जहाँ पर हमारे पास two n minus four into ninety degree की जब आप बात कर रहे हैं, नाइन, फाइव फोर्टी को 90 से डिवाइड करेंगे, what are you going to get, आपको मिलने वाला है this is going to get what, आपके पास ये वैल्यू निकल कर आ जाएगी हमारे पास 6 के बराबर। तो हमारे पास ये वैल्यू बन जाएगी अब 6 इक्वल टू टू एन माइनस फोर, तो हमारे पास ये बनता है एन इक्वल टू 5। पेंटागन बोला गया है, या तो वहीं से समझ लो या फिर यहाँ से भी समझ सकते हैं। अब बात ये आती है कि हमारे पास टोटल मिलाकर 5 साइड है, मतलब 5 एंगल मेजर हुए होंगे, ठीक है। अगर 5 एंगल मेजर हुए हैं और पाँचों एंगल में कुछ ना कुछ एरर आया है, तभी जाकर हमारे पास हमारी मेजर्ड वैल्यू 545 डिग्री आई है। तो ये एक बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है कि एरर होता है हमारे पास measured value minus the true value. आपको पता है मेजर्ड वैल्यू आई है 545 डिग्री, 545 डिग्री के बराबर। ट्रू वैल्यू इसकी कहीं ना कहीं समेशन करेंगे तो 540 डिग्री के बराबर आएगी, मतलब 5 डिग्री आपके पास टोटल एरर आया है और टोटल एरर को डिवाइड करना है कितने में, टोटल नंबर ऑफ हमारे पास साइड्स या एंगल्स में 5 में। तो हमारे पास एरर इन ईच लाइन या ईच एंगल हमारे पास कितना हो जाएगा, 5 डिग्री बटे 1 डिग्री, मतलब 5 डिग्री बटे 5 इक्वल टू 1 डिग्री के बराबर, मतलब सभी में एक एक डिग्री का एरर है। बोला गया है what will be the corrected angle A. हमारे पास अगर 5 एंगल मेजर किए गए हैं, क्लोज पेंटागन आया है हमारे पास, हर एक एंगल में हमारे पास कितने कितने का एरर आ रहा है, एक एक डिग्री का एरर आ रहा है। आप ये सोच के चलिए अगर 540 डिग्री का हमारे पास एंगुलर मेजरमेंट होना चाहिए था तो हमारे पास यहाँ पर हर एक एंगल में कितने कितने का डिफरेंस, हमें एक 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 माइनस करते चले जाना है। तो इन दैट केस हमारे पास निकाल लीजिए इसको, टोटल हमारे पास ये जो एंगल्स है ये कितने साइड्स में आ रहा है, टोटल 6 साइड्स में आ रहा है हमारे पास। जब ये 6 साइड्स में आ रहा है हमारे पास तो हर एक साइड में हमारे पास एक एक डिग्री का डिफरेंस आ रहा है। टोटल मिलाकर हमारे पास the answer would come out to be as कितना टोटल, अगर हर एक एंगल हमारे पास 50 डिग्री का है तो एक एक में कम करते चले आएँगे, 49 डिग्री हमारे पास आंसर निकल कर आ जाएगा। तो वैसे भी सोचा जा सकता है 49 डिग्री बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन हमारे पास बिल्डिंग मटेरियल से है। क्वेश्चन बहुत आसान सा है, पूछा गया है the process of stones which include excavating, wedging, heating and blasting. ये जो चारों तरीके हैं ना, एक्सकेवेट करने के, वेज करने के, या हीटिंग से किसी स्टोन को निकालने के, या ब्लास्टिंग से निकालने के, ये सारे के सारे क्वेरिंग प्रोसेस में आते हैं। जब पूछा जाता है कि हमारे पास हमें उसे रिक्वायर्ड शेप एंड साइज में लाना है, तो शेप एंड साइज में कन्वर्ट करने के लिए आपको ड्रेसिंग करनी पड़ती है। जब आपको मॉइस्चर निकालना होता है आपका स्टोन से, तो आपको जो है वो सीजनिंग करनी पड़ती है। The answer would be quarrying would be the most appropriate answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे पास The question is again from survey. Survey में हमारे पास जब ये चार मेथड के आप नाम पढ़ रहे हैं आपको समझ में आएगा। With respect to the plane table survey, plane table survey the term triangle of error, great circle, great triangle are related to. तो आपने जब पढ़ा होगा कि सर्वे में हमारे पास प्लेन टेबल सर्वे में चार अलग-अलग मेथड्स होते हैं, उनमें से हमारे पास एक रिसेक्शन मेथड है, उसको सॉल्व करने के लिए थ्री पॉइंट प्रॉब्लम होती है, जिसमें हमारे पास एक होती है बेजल मेथड, एक होती है लेमन मेथड और एक हमारे पास बेसिकली मेथड होती है which is also referred as graphic triangulation method. हमारे पास मेथड है ये सारी की सारी, लेकिन इनमें से पूछा गया है ट्रायंगल ऑफ एरर किसमें आता है, ग्रेट सर्कल किसमें आता है, ग्रेट ट्रायंगल किसमें आता है, तो वो Lehmann method which is also referred as basically trial and error method. तो उसका आंसर हमारे पास क्या निकल कर आ जाएगा, the third would be the most appropriate answer. अगला क्वेश्चन हमारे पास, the question is asked from CPM. CPM generally basically SSC में क्वेश्चन बहुत कम पूछता है, बहुत रेयर चांसेस होते हैं, लेकिन पूछने के चांसेस हैं। एक क्वेश्चन बेसिकली पूछा गया है। If the pessimistic estimate of a project is 12 crore, the optimistic is 9 crore and most likely estimate is 10 crore, तो एक्सपेक्टेड वैल्यू वुड बी, हमारे पास जब भी हम एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालते हैं तो that would come out to be as T equal to हमारे पास ऑप्टिमिस्टिक टाइम प्लस हमारे पास 4 times of most likely time plus 4 times of हमारे पास sorry plus pessimistic time divided by, आप इसको कर सकते हैं 6 से डिवाइड, एवरेज लेंगे इसका तो हमारे पास 6 निकल कर आता है, हमने इसको ज्यादा वेटेज दिया है, तो अब निकाल लेते हैं इसका कितना आ जाएगा। हमारे पास पेसिमिस्टिक है तो पेसिमिस्टिक की कॉस्ट है हमारे पास 12, ऑप्टिमिस्टिक की कॉस्ट है हमारे पास 9 और हमारे पास मोस्ट लाइकली की कॉस्ट है हमारे पास 4 times of 10 whole divided by 6। अब देखिए यहां पर हमारे पास अगर ये वैल्यूज जरा इमेजिन करिएगा, अगर ये वैल्यूज के जो डिफरेंसेस बिल्कुल सेम होते, मतलब अगर ये 8, 10 और 12 की वैल्यूज होती तो इसमें एवरेज वही आता है जो हमारी मोस्ट लाइकली वैल्यू होती है अगर डिफरेंसेस सेम होते हैं तो। अभी डिफरेंसेस सेम नहीं है, हमारा आंसर 10 के करीब ही आएगा, but what is going to be the exact answer, हमारे पास 40, 40, 50, मतलब 40, 50, 60 और हमारे पास 61 बाय 60 नियर अबाउट हमारे पास आंसर आएगा 10 से थोड़ा ज्यादा, 10.16 would be the correct answer. तो हमारे पास 10.16 is the correct answer. चलिए ठीक है, the next question that we have,
तो बच्चों फटाफट, अ, सभी जो भी बच्चे सेशन में जुड़ चुके हैं, हम यहाँ पर 16 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए हैं SSC je 2015 मॉर्निंग शिफ्ट के पेपर का। अभी हम 17 क्वेश्चन पे जा रहे हैं जो कि क्वेश्चन आरसीसी से है, ठीक है। यहाँ पर आरसीसी से क्वेश्चन इन्होंने पूछा है, how many zones are the grading limit of the fine aggregate distributed. ये IS code 383 codal provision है, मतलब कि हम फाइन एग्रीगेट को कितने क्लास में डिवाइड करते हैं, कितने क्लास में डिवाइड करते हैं। आपको मैंने बताया था फाइन एग्रीगेट को हम जोन्स में डिवाइड करते हैं और सा-, चार जोन में डिवाइड करते हैं, जोन 1, जोन 2, जोन 3 एंड जोन 4। और यहाँ पर जो जोन 1 है वो कोर्स के अंदर आता है और जोन 2 जो है वो मीडियम में आता है, जोन 3 फाइन कैटेगरी, अ, पार्टिकल्स होते हैं और जोन 4 में जो होता है वो वेरी फाइन होता है। मतलब साइज के डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमने फाइन एग्रीगेट को क्लासिफाई करा। इसमें आपको हमने ये भी बताया था कि जो जोन 2 वाला है बच्चों, इसको स्टैंडर्ड जोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? Standard zone. और स्टैंडर्ड जोन वाली जो सैंड होती है ये हमें तमिलनाडु में एन्नोर वाले एरिया में मिलती है पार्ट में। वॉइस बहुत कम आ रही है, चलिए तो अभी आवाज क्लियर है। मतलब फाइन एग्रीगेट को हमने कितने जोन में डिवाइड किया? चार जोन में डिवाइड करा, जोन 1, जोन 2, जोन 3, जोन 4, चार जोन में डिवाइड करा है। साइज के डिक्रीजिंग ऑर्डर में किया है। जोन 1 जो है वो क्या है? जोन 1 कोर्स है, जोन 2 में मीडियम साइज, जोन 3 में फाइन, जोन 4 में वेरी फाइन। तो हमने कितने जोन में डिवाइड करा ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो सही आंसर बच्चों क्या होगा? 4, यानी second option is the correct. और इसमें जो जोन 2 है उसे स्टैंडर्ड सैंड भी कहा जाता है और उसी को हम एन्नोर सैंड भी बोलते हैं। Clear? So next question is according to IS code 287, the question is from building materials. So Vijay sir discuss this.
Okay, तो हमारे पास जब हम बात करते हैं in classifying the timber, the average annual relative humidity of zone 4 region of India is more than. तो ये समझने वाली बात है कि हमारे पास टोटल मिलाकर 4 जोन है। ड्राई जोन मतलब क्या होता है, इंडिया में जितने भी टिम्बर होते हैं वो सारे के सारे अलग-अलग जोन से हमारे पास प्रोवाइडेड हैं। अलग-अलग जोन्स के अलग-अलग मॉइस्चर हमारे पास जो है वो ह्यूमिडिटी लेवल होता है। तो उस केस में हमारे पास हर जगह अलग-अलग परमिसिबल लिमिट होती है। हमें ध्यान रखना है कि हमारे पास आंसर वुड बी 60, 67 दोनों आंसर हमारे पास होते हैं, बट मोर अप्रोप्रिएटली 67 आंसर हम लेके चलेंगे। इससे ऊपर जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारे पास होती है तो उसे हम कंप्लीट ह्यूमिडिटी जोन 4 में लेके जाते हैं। तो हमारे पास द आंसर वुड बी 67। ये आप इस तरह से समझ सकते हैं। जोन 1, जोन 2, जोन 3, जोन 4, जिनमें एवरेज एनुअल रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारे पास 40%, 40 से 50, 50 से ऊपर हमारे पास 67 तक और 67 से हमारे पास और ऊपर तक, वो हमारे पास जोन 4 की कैटेगरी में आ जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग से है। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग से है, context of a circular sewer of full depth D is correct. हमारे पास इनमें से कौन सा करेक्ट होगा? तो अगर आपको ये अगर पता हो कि आपके पास जब भी कोई सर्कुलर सीवर की आप बात करते हैं तो सर्कुलर सीवर में एक ऐसी डेप्थ निकल कर आती है जहां पर डिस्चार्ज मैक्सिमम होता है, एक ऐसी डेप्थ निकल कर आती है जहां पर आपके पास वेलोसिटी मैक्सिमम होती है। काफी लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा भी होगा। डिस्चार्ज हमारे पास मैक्सिमम होता है at the depth of flow 0.95 D, और वहीं पर आपके पास वेलोसिटी मैक्सिमम होती है at a depth of flow 0.81 D. यहां पर वेलोसिटी मैक्सिमम होती है, यहां पर आपके पास डिस्चार्ज मैक्सिमम होता है। और जब डिस्चार्ज मैक्सिमम होता है तो वहां पर हमारे पास जो हमारा सेंट्रल एंगल होता है, this central angle is equal to 308 degree के बराबर। और जब वेलोसिटी मैक्सिमम होती है तो यहां पर हमारे पास जो ये एंगल होता है, this angle is near about 250 degree के आसपास। तो ये इंफॉर्मेशन है, याद रखनी चाहिए हमें। इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास, पूछा गया है फुल डेप्थ के रिस्पेक्ट में मैक्सिमम डिस्चार्ज, हाँ ठीक है, तो B second one would be the correct answer. ठीक है, बहुत बढ़िया।
सो, बच्चों जो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20, वो है long wall short wall method is also called. Long wall short wall method को हम क्या बोलेंगे? देखिए दो हमारे पास मेथड होती है जिसको हम बोलते हैं मेथड ऑफ बिल्डिंग एस्टिमेट। दो मेथड में से एक मेथड है हमारे पास सेंटर लाइन मेथड, क्लियर, और दूसरी हमारे पास जो मेथड है वो है long wall short wall method, clear. ये पुरानी मेथड है और इसलिए इसको पीडब्ल्यूडी मेथड भी कहा जाता है। कुछ जगह सेंटर लाइन का भी, अ, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है कि सेंटर लाइन को पीडब्ल्यूडी मेथड कहा जाता है क्योंकि ये most accurate, but the correct answer is PWD, बहुत ओल्डेस्ट मेथड है लॉन्ग वॉल शॉर्ट वॉल। तो हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन है कि इनमें से लॉन्ग वॉल शॉर्ट वॉल को और क्या बोल सकते हैं, single wall method, general method, separate और इंडिविजुअल वॉल मेथड और सेंटर लाइन मेथड। तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता। इसका जो करेक्ट है वो है बच्चों 3, क्योंकि यहाँ पे सेपरेट और इंडिविजुअल वॉल मेथड, क्योंकि यहाँ पर हम अलग-अलग वॉल्स के लिए यहाँ पर कंसिडरेशन करते हैं, एक बार में कैलकुलेशन नहीं होता। जैसे सपोज मान लीजिए हमारे पास कोई भी प्लान है और इस प्लान के अंदर हमारे पास जो डायमेंशन है वो सपोज मान लीजिए ये 5 मीटर वाला है और ये वाला हमारे पास 3 मीटर वाला है, तो 5 मीटर के लिए हम दो बार कैलकुलेशन करेंगे सेपरेटली और 3 मीटर के लिए हम दो बार करेंगे। मतलब जितने छोटे डायमेंशंस की वॉल होंगी उनको एक साथ करेंगे और जितने बड़े डायमेंशन की उनको एक साथ करेंगे अलग, यानी इसलिए इसको बोलते हैं सेपरेट या individual wall method. So C is the correct answer. Clear?
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are two types of energy losses through pipes, major losses and minor losses. The major losses through pipes are due to. देखिए दो प्रकार के लॉस होते हैं और जो लॉस हैं एनर्जी लॉस, जब हम हाइट के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं तो उन्हें हम हेड लॉस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Head loss. सिंबल क्या लेते हैं? एच एल। और इसका यूनिट क्या होता है बच्चों? मीटर। अब जो एनर्जी लॉस होते हैं ड्यूरिंग, अ, फ्लूइड ट्रांसमिशन, वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो हमारा होता है मेजर लॉस, ठीक है, और मेजर लॉस जो होता है वो मेनली होता है फ्रिक्शन के कारण। किस कारण होता है बच्चों? फ्रिक्शन। इसलिए इसका जो सिंबल है वो एच एफ लिया जाता है। क्लियर है? और जो दूसरा लॉस होता है, जैसे हम माइनर लॉस कंसीडर करते हैं, वो बेसिकली एडिस फॉर्मेशन के कारण होता है। कुछ ऐसे स्पेसिफिक कंडीशन होते हैं जैसे कि suppose entry of pipe, exit of pipe, bend in the pipe, sudden enlargement, sudden contraction, ऐसी कुछ स्पेसिफिक लोकेशन जहां भी अकर होगी वहां पे एडिस फॉर्मेशन होगा और उस कारण जो लॉस होगा उसे एडिस लॉस बोलेंगे और वही हमारा माइनर लॉस होता है। तो एडिस लॉस जो है इसका जो सिंबल होता है वो होता है बच्चों एच एल ई। क्या होता है? H L E. इसको माइनर इसलिए बोले क्योंकि टोटल लॉसेस में से इसका मैग्नीट्यूड बहुत कम होता है और मेन कैलकुलेशन में कई बार इसको हम नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं और इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है। सो, यहां पर क्वेश्चन में हमें पूछा है कि जो मेजर लॉस हो रहे हैं पाइप में वो किस कारण है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें? फ्रिक्शन, क्योंकि कॉन्ट्रेक्शन, सडन एनलार्जमेंट, लीकेज तो एक जनरल लॉस हो गया, बट ये जो दो लॉस हैं ये हमारे किस में जाएंगे? ये हमारे माइनर लॉस के अंदर जाएंगे। तो फ्रिक्शन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन विजय सर डिस्कस करेंगे।
ये क्वेश्चन है हमारे पास हाइड्रोलॉजी से। तो क्वेश्चन पूछा गया है which of the following method is used to calculate average precipitation over a catchment. जब हम कई सारी जगहों पर रेन गेज लगाते हैं तो वो रेन गेज उस जगह के आसपास का जो है वो प्रेसिपिटेशन बताता है। बहुत बड़े एरिया में ऐसे ही सारे रेन गेजेस का टोटल जितना भी रेनफॉल होता है उसको हम कैलकुलेट करते हैं बाय एवरेजिंग। तो उस एरिया का हमें एवरेज प्रेसिपिटेशन निकालने के लिए अलग-अलग मेथड का इस्तेमाल किया जाता है। उनमें से one method is referred as arithmetic mean method, एक मेथड कहलाती है हमारे पास थीसन पॉलीगन मेथड, और एक मेथड कहलाती है हमारे पास आइसोहाइटल मेथड। तो आइसोहाइटल मेथड इसका सही आंसर रहेगा। रेस्ट सारे ही ऑप्शंस कंप्लीटली गलत हैं और ये हमारे पास ऑर्डर बन जाता है इसकी एफिशिएंसी का। ज्यादा करेक्ट आंसर हमारे पास आइसोहाइटल की मदद से निकल कर आता है, जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं। Another question is again from the, uh, fluid mechanics, I guess. Yes, ठीक है।
सो क्वेश्चन यहां पर है combination of two और more pipe connected end to end.
in series is known as pipe in series. Clear? मतलब सीरीज अरेंजमेंट है, ठीक। मतलब सपोज एक हमारे पास ये पाइप हो गया, दूसरा हमारे पास एक ये पाइप हो गया, तीसरा हमारे पास ये पाइप हो गया। ये तीन पाइप जो है ये सीरीज में यहाँ पर अरेंज्ड है। क्लियर है? सो क्वेश्चन बच्चों ये है कि जो सीरीज अरेंजमेंट है उसमें डिस्चार्ज क्या होगा। मान लीजिए इसका डिस्चार्ज Q1 है, इसका डिस्चार्ज Q2 है, इसका डिस्चार्ज 3 है, ठीक है। मैंने आपको क्लास में जब ये पढ़ाया था तब एग्जाम्पल्स भी कुछ दिए थे, तो आप लोग बताइए सीरीज अरेंजमेंट में सोम के अंदर भी देखा है, ये खाली पाइप में नहीं, सीरीज अरेंजमेंट हम सोम के अंदर भी पढ़ते हैं, फ्लूइड के अंदर भी पढ़ते हैं, स्प्रिंग्स के लिए भी पढ़ते हैं, कई सारे सीरीज अरेंजमेंट हम पढ़ते हैं। और सभी सीरीज अरेंजमेंट का एक ही बेसिक दो प्रिंसिपल हैं। जो चीज फ्लो होती है जैसे कि डिस्चार्ज, वो हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, सेम होगा डिस्चार्ज, और साथ में जो एनर्जी लॉस है वो यहां पर क्या होगा, एड ऑन होगा। मतलब कि Q1 is equal to Q2 is equal to Q total. So correct answer बच्चों इसमें क्या हो जाएगा हमारे पास, कांस्टेंट। वहीं पर अगर हम पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए बात करें तो जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, यानी कि जो डिस्चार्ज है वो सब क्या हो जाएंगे, एड ऑन हो जाएंगे। जितने भी पाइप है, मान लीजिए दो हैं तो Q total बराबर Q1 plus Q2 and energy loss वहां पर सेम होता है, ऐसा लोग बोलते हैं, बट सेम होता नहीं। हम क्या बोलेंगे, सेम होना चाहिए तभी वो पैरेलल अरेंजमेंट बन पाएगा। सो एनर्जी लॉस सेम होगा, डिस्चार्ज एड होगा, सीरीज के अंदर डिस्चार्ज सेम होगा, एनर्जी लॉस एड होगा। बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Next question is corrosion in reinforced concrete structure. RCC structure के अंदर अगर कोरेजन होगा तो अफेक्ट दी स्ट्रक्चर ड्यूरेबिलिटी, वो स्ट्रक्चर की ड्यूरेबिलिटी को अफेक्ट करेगा। What is durability? Durability is the resistance to chemical attack, right, ये हमने पढ़ा हुआ है। सो, इसमें क्यों अफेक्ट करेगा? पुअर एग्रीगेट क्वालिटी के कारण, या क्लोरिनेशन एंड कार्बोनेशन के कारण, या पुअर कंक्रीट कॉम्पैक्शन के कारण, या लेस सीमेंट कंटेंट के कारण। What is the basic reason? इसका सही आंसर बताइए। उमेश, शिवम, अतुल कुमार, आकांक्षा, अनुपम, जल्दी फटाफट इसका आंसर क्या होगा? देखो बच्चों इसका सही आंसर जो होगा, कोरेजन आपने एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग के अंदर भी हम पढ़ते हैं, कोरेजन का मेन कारण क्या होता है? तो यहां पर जो सही आंसर है वो क्या होगा इसका, chlorination and carbonation. Other factors इतने अफेक्ट नहीं करेंगे, बट जो क्लोरिनेशन है और कार्बोनेशन इफेक्ट्स हैं वह कोरेजन को मेनली अफेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है ओपन चैनल फ्लो से। क्वेश्चन है, a channel is said to be the most economical section when it gives maximum discharge for a given area and slope. What is the relation between hydraulic radius and depth for the most economical trapezoidal section? ये मोस्ट इकोनॉमिकल ट्रेपेजॉइडल सेक्शन से क्वेश्चन है।
क्लियर है? मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन क्या होता है? जिसमें डिस्चार्ज मैक्सिमम आपको मिले या मिनिमम पेरीमीटर हो, यानी कॉस्टिंग कम से कम लगे लाइनिंग के लिए, लाइनिंग कॉस्ट कम हो, दोनों कंडीशन। तो इसे चैनल सेक्शन को हम क्या बोलते हैं? Most economical channel section. यहां पर जो हाइड्रोलिक रेडियस के बारे में पूछा है उसको हम हाइड्रोलिक मीन डेप्थ भी बोलते हैं, और उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है weighted area upon weighted perimeter. अगर क्वेश्चन रेक्टेंगुलर सेक्शन के लिए पूछा जाए या फिर क्वेश्चन ट्रेपेजॉइडल के लिए पूछा जाए तो हमारे पास हाइड्रोलिक रेडियस की वैल्यू कितनी होती है बच्चों? R is equal to Y by two mean zero point five, यानी डेप्थ बाय टू। ये ऑप्शन हो सकता है, बट कब? जब रेक्टेंगल या ट्रेपेजॉइडल का पूछा जाए। इन्होंने किसका पूछा है बच्चों? यहां पर क्वेश्चन में पूछा है ट्रेपेजॉइडल। तो ट्रेपेजॉइडल के लिए हाइड्रोलिक रेडियस का फॉर्मूला होता है R is equal to Y upon two root two, Y upon two root two, यानी जो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर वो कितना हो जाएगा? आर की value hydraulic radius and depth पे हमें रिलेशन पूछा है, तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है वो इस अकॉर्डिंग अगर हम देखें 0.5 तो यहां पर होगा नहीं, ये लगभग वैल्यू हमारे पास 0.7 के आसपास आएगी। तो हाइड्रोलिक रेडियस इस कंडीशन में फिर हमारे पास जो वैल्यू है वो अगली जो हो जाएगी वो हो जाएगी three by two times the depth hydraulic radius. देखिए इसमें ट्रेपेजॉइडल और रेक्टेंगल, रेक्टेंगल और ट्रेपेजॉइडल के अंदर हमारे पास वैल्यू है r is equal to y upon two root two, और ट्रेपेजॉइडल के लिए हमारे पास वैल्यू है आर की y upon two. सो इसलिए मैंने आपको अपोजिट यहां पे बता दिया, इसलिए जो हमारे पास करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा hydraulic radius is equal to depth by two, यानी C is the correct answer, depth by two, C is the correct answer. जो y upon two root two है ये हमारा किसमें है? रेक्टेंगल और ट्रेपेजॉइडल में, रेक्टेंगल और ट्रेपेजॉइडल में। और ये वाला जो हमारे पास है ये है ट्रायंगुलर के लिए, तो ट्रायंगुलर में हमारे पास आंसर है r is equal to y by two. और हमसे किसके लिए पूछा हुआ है? ट्रेपेजॉइडल के लिए पूछा गया है। ओके, मैं एक बार वापस से कंडीशन इसमें क्लियर कर रहा हूं, कंडीशन सही थी, मैंने उसको क्वेश्चन को गलत यहाँ पे समझ लिया। रेक्टेंगल और ट्रेपेजॉइडल के लिए हमारे पास वैल्यू है वो होती है r is equal to y by two, और जो ट्राइंगल है उसमें वैल्यू होती है r is equal to y के अपॉन में टू रूट टू। यहां पर पूछा है ट्रेपेजॉइडल के लिए, तो वो आंसर है y by two and this is the correct answer third for trapezoidal section. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन बिल्डिंग मटेरियल से विजय सर डिस्कस करेंगे।
चलिए, तो हमारे पास जब हम फिजिकल इंस्पेक्शन कर रहे हैं तो जब टेस्ट अपरेटस यूज करते हैं अलग-अलग, तो हमें सीमेंट का इनिशियल और फाइनल सेटिंग टाइम निकालना है। उसके लिए क्या इंस्ट्रूमेंट यूज होगा, तो एक फ्लो कोन अपरेटस मतलब फ्लो टेबल टेस्ट होता है हमारे पास, जो बेसिकली वर्केबिलिटी के लिए यूज होता है, तो ये बात ध्यान रखनी है। हमारे पास एक ब्लेन एयर अपरेटस यूज होता है, ब्लेन्स एयर परमेबिलिटी टेस्ट, जो बेसिकली फाइननेस को बता रहा है, ठीक है। साथ ही साथ हमारे पास ली चैटलियर्स अपरेटस है, जो कि हमारे पास हमारे सीमेंट के साउंडनेस को बता रहा है। हमारे पास बात आ जाती है विकट्स अपरेटस, जो कि हमारे लिए क्या बताएगा, हमारे लिए कंसिस्टेंसी टेस्ट भी करता है ये, और साथ ही साथ हमारे पास सेटिंग टाइम भी बताएगा। तो आईएसटी या एफएसटी अगर मुझे बताना हो तो वो मैं विकट्स अपरेटस के थ्रू बता पाऊंगा। फाइन, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the following formula for the aggregates is give for. Give for मतलब ये गिवन फॉर होना चाहिए था, बट ठीक है। नेट वेट ऑफ एग्रीगेट बताना है केजी में, और कैपेसिटी हमारे मतलब net weight of the aggregate in KG is given to us, capacity of container on litre in litre होना चाहिए हमारे पास, ये इन लीटर होना। तो अगर हम वेट बाय वॉल्यूम की अगर हम बात कर रहे हैं तो it is basically defining the bulk density. ये बल्क डेंसिटी को डायरेक्टली इंडिकेट करता है। अगर ये वेट नहीं होता, मास होता, तो सिर्फ हम डायरेक्टली डेंसिटी की बात कर लेते। The next question is from the, ठीक है,
देखिए अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर है वो है हमारा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से क्वेश्चन है, और क्वेश्चन में बोला है एक सर्कुलर बीम है जिसमें शियर फोर्स यहाँ पे जो लग रहा है वो कितना लग रहा है, 40 पाई किलो न्यूटन। तो फोर्स हो गया हमारे पास, शियर फोर्स हो गया 40 इंटू पाई इंटू टेन की पावर 3 न्यूटन। क्लियर है, किलो न्यूटन में दिया हुआ है। आगे बोला है तो maximum shear stress allowed in the material is 6 mega pascal.
6 megapascal, calculate the safe diameter of this section assuming the factor of safety equal to 2। तो ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन इन्होंने सोम से फ्रेम कराया, मतलब फैक्टर ऑफ सेफ्टी जनरली सोम के अंदर जो है वो थ्योरी ऑफ फेलर के अंदर ही कंसिडर होती है, तो उससे लग रहा है कि क्वेश्चन थ्योरी ऑफ फेलर से हमें करना है, बट ये क्वेश्चन इन जनरल क्वेश्चन है। यहाँ पे जो ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी दे रखी है ये हमें लोड फैक्टर के लिए दे रखी है, मतलब हमें लोड को यहाँ पे ओवर एस्टिमेट करना है शियर फोर्स को। तो हमारे पास जो जनरल मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का रिलेशन होता है, ठीक, मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड पे ले लेता हूं। यहाँ पर जो हमारे पास मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का रिलेशन होता है सर्कुलर सेक्शन के लिए वो होता है four by three times the Q average, right. अब क्यू एवरेज हमारे पास मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कितना परमिटेड है, 6 megapascal, this is four by three. Shear stress हमारे पास होगा फोर्स अपॉन एरिया, बट कौन सा फोर्स हमें लेना है, जो हमने यहां पर फैक्टर कर रखा है, जिसमें हमने फैक्टर ऑफ सेफ्टी का मल्टीप्लाई कर दिया हो। जो गिवन शियर फोर्स है वो हमें वर्किंग मानना पड़ेगा। So this is 6 into 6 is equal to four by three into two times the factor of safety. और यहां पर हमें फोर्स कितना दिया है, फोर्स दिया है 40 पाई इंटू टेन की पावर 3, तो ये आ जाएगा 40 इंटू पाई इंटू टेन की पावर 3 डिवाइडेड बाय एरिया कितना लेंगे सर्कल का, सर्कल का एरिया हमारे पास यहां पर हो जाएगा पाई बाय फोर डी स्क्वायर। हमें ये सेफ डायामीटर निकालना है, कैसे कैलकुलेट करेंगे सेफ डायामीटर, इसको हम इस साइड ले आएंगे। सो ये हमारे पास टर्म बन जाएगी D square is equal to 4 ऊपर चला जाएगा, so this will be 4 into 4, pi से पाई ये कैंसिल हो जाएगा, this will be 40 into pi is cancel, 10 की पावर 3 डिवाइडेड बाय, एंड ये यहां पर हमारे पास टर्म आ जाएगी 3 इंटू 6, ये हमारे पास टर्म आ जाएगी। क्लियर है? और एक और यहां पे टर्म आ जाएगी ये 2। तो ये पूरा जब हम इसको सॉल्व करेंगे, इसका हम अंडर रूट लेंगे, तो फाइनल हमारे पास जो यहां पर आंसर आएगा वो आएगा 266.66 mm। कंडीशन समझ में आई, क्वेश्चन कैसा फ्रेम है। क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, शियर फोर्स दे रखा है 40 पाई, फैक्टर ऑफ सेफ्टी दे रखा है, तो क्वेश्चन अपने आप में एक अलग तरीके से पूछा गया है। मैक्सिमम शियर स्ट्रेस दे रखा है और यहां पर हमें सेफ डायामीटर फाइंड आउट करना है, इसको हमें यहाँ पे इसमें पुट करना है। और जब हम डी को जब यहाँ फाइनल निकालेंगे, अंडर रूट करेंगे, तो हमारे पास डायरेक्ट ही आंसर आ जाएगा। जो आंसर आएगा वो आएगा 266.66 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन है as per Indian standard I S 383। ये क्वेश्चन अभी हम पहले देख चुके हैं, जस्ट रिपीट क्वेश्चन है, वापस से रिपीट हुआ है। The grading of the fine aggregate is divided into how many zones. Fine aggregate को हमने कितने जोन्स में डिवाइड किया है। तो क्या आंसर होगा? अभी हम इसको डिस्कस कर चुके हैं। सही आंसर होगा इसका टू यानी फोर ऑप्शन, यानी हम जो फाइन एग्रीगेट है उसको चार जोन्स में डिवाइड करते हैं, zone one, zone two, zone three and zone four. और स्टैंडर्ड किसको? जोन टू वाले को, जिसको हम एनोड सैंड भी बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है इसमें। Next question, next question is the Indian Parliament Act passed a central legislation named Air Pollution Control Act. किस ईयर में पॉल्यूशन कंट्रोल एक्ट लॉन्च हुआ है?
देखो तो अब जब हम लोग पढ़ते हैं एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग स्टार्ट ही करते हैं तो उसमें हम इन लॉज के बारे में बात करते हैं कि कैसे हमारे पास अलग-अलग तरह के जो है वो लॉ इन्फोर्स किए गए। तो सबसे पहले हमारे पास वाटर के लिए लॉ इन्फोर्स किए गए थे, तो water prevention and control of pollution act हमारे पास आए इनटू द ईयर 1974। फिर इसी के ऊपर सेस लगा दिया गया, तो सेस हमारे पास लगाया गया है इनटू द ईयर 1977। फिर जब यहाँ भी कंट्रोल नहीं हो पाए, फिर हमारे पास और ज्यादा पोल्यूशन फैलने लगा, तो एयर के लिए बना दिया गया इनटू द ईयर 1981। तो the correct answer is going to be 1981।
देखिए अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ये स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है हमसे जो सिंपल बेंडिंग यानी प्योर बेंडिंग की हमारे पास इक्वेशन होती है F by Y equal to M upon I equal to E upon R, ठीक। इसमें जो हम अजम्पशंस लेते हैं इसको डिराइव करने के लिए, उसके अंदर कौन सा इनकरेक्टली स्टेटेड है, कौन सा गलत स्टेटमेंट है, ये हमें बताना है। क्लियर? तो सभी बच्चे फटाफट बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। इनकरेक्ट बताना है, क्वेश्चन को समझना। देखो पहला है Young modulus is same in tension compression, आपको पता है ये हम मान के चलते हैं, मतलब ये तो अजम्पशन है, ये आंसर नहीं हो सकता। अगला है plane section remain plane before and after bending, जो बर्नौली अजम्पशन है वो वाला भी अजम्पशन हम लेते हैं, मतलब ये इनकरेक्ट नहीं हो सकता। मटेरियल ऑफ बीम आइसोट्रोपिक होमोजीनियस सोम के हर, अ, जो भी लॉ है, थ्योरी है, फॉर्मूला है, सब में हम ये अजम्पशन लेके चलते हैं, मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। करेक्ट आंसर क्या है? Radius of curvature is small compare to the beam dimension. ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि रेडियस ऑफ कर्वेचर हम लार्ज मान के चलते हैं। आपने देखा होगा जब हम प्योर बेंडिंग बोलते हैं तो हम क्या बोलते हैं, बीम प्योर बेंड मतलब ऐसे बेंड होगी। ये हमारे पास कोई बीम है तो इस पे जब बेंडिंग मोमेंट लगा ये ऐसे बेंड हुई, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर बनेगा and this will be the radius of curvature. हमने ये जो बीम का क्रॉस सेक्शन है यहाँ पर वो ऐसा कुछ होगा बी एंड डी, मतलब यहाँ से हमें क्या समझ में आ रहा है, रेडियस ऑफ कर्वेचर बहुत ज्यादा है किसके तुलना में, बीम के डायमेंशंस के तुलना में बहुत ज्यादा है। मतलब ये स्टेटमेंट गलत है। स्टेटमेंट एक्चुअल में क्या होगा, radius of curvature is very large as compare to the beam dimension. यहां लिखा है स्मॉल इसलिए इनकरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है द जंक और the demolition value of the structure calculated at the end of its utility span that has lost all its structural strength and is near to its demolition is called. ये क्वेश्चन हमारा एस्टिमेशन कॉस्टिंग से है। इस प्रकार के क्वेश्चन में हमारे पास दो वैल्यू होती हैं, एक होती है हमारे पास स्क्रैप वैल्यू और एक होती है हमारे पास सेल्वेज वैल्यू। देखिए दोनों में हल्का हल्का सा डिफरेंस है। अगर हम किसी भी चीज को विथ डिसमेंटलिंग, मतलब डिसमेंटल करने के बाद बेचें तो स्क्रैप कहलाता है, और अगर किसी चीज को विदाउट डिसमेंटलिंग अगर हम बेच दें तो उसे हम क्या बोलेंगे, सेल्वेज वैल्यू। अच्छा, एक और चीज, अब यहां पर ऐसी लैंग्वेज नहीं है, बट आपको पता होगा स्क्रैप वैल्यू का एक और नाम जंक वैल्यू भी होता है। चूंकि यहां पर डेफिनेशन में जंक वर्ड आ गया, इसका मतलब इसका सही आंसर क्या होगा, स्क्रैप। अच्छा, दूसरी चीज यहां पर सेल्वेज ऑप्शन में भी नहीं है, तो हम डायरेक्टली कंफ्यूजन क्या होता है स्क्रैप और सेल्वेज में, इसलिए हमारा सही आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Which of the following statement is correct with respect to modulus of rigidity? Modulus of rigidity के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट हमारे पास करेक्ट हमें पूछा, ये हमें देखना है। क्लियर है? तो पहला है depends only on modulus of elasticity and has no relation with Poisson's ratio. तो हमारे पास ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया, हमें करेक्ट पता करना है। देखिए मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी जो है वो हमारे पास जी होता है। इसमें सिंपल सी बात है कि जी का जो हमारे पास रिलेशन है ई बराबर कितना होता है, टू जी वन, यहां पर होता है हमारे पास वन प्लस म्यू, तो two G one plus mu ये हमारे पास रिलेशन होता है। क्लियर है? तो यहां पर हम देख रहे हैं कि ये ई पर भी डिपेंड कर रहा है और म्यू पर भी डिपेंड कर रहा है, मतलब ये जो स्टेटमेंट है ये तो गलत है, हमें क्या ढूंढना है, करेक्ट ढूंढना है। It is not known as shear modulus, ये भी गलत है क्योंकि इसका एक और नाम शियर मॉड्यूलस भी होता है। अगला it is also known as bulk modulus, ये भी गलत है। बल्क मॉड्यूलस हमारे पास होता है के, जो कि नॉर्मल स्ट्रेस और वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन का फंक्शन है। तो हमारे पास it is a ratio between shear stress and shear strain, ये वाला स्टेटमेंट हमारे पास करेक्ट होगा क्योंकि हमारे पास जी का जो फॉर्मूला है वो क्या है, shear stress upon shear strain. So fourth is the correct answer. Next अगला क्वेश्चन है चेजिस कांस्टेंट सी और मेनिंग्स रफनेस कोएफिशिएंट के बीच में हमें रिलेशन पूछा है। चेजिस और मेनिंग्स हम कहां पे यूज करते हैं, डिस्चार्ज कैलकुलेशन में ओपन चैनल फ्लो के अंदर, राइट। और चेजिस को हम कभी-कभी पाइप फ्लो के डिस्चार्ज के लिए भी निकाल लेते हैं। क्या रीजन बताया था? रीजन ये था कि जो डिस्चार्ज का फॉर्मूला हमारा डार्सी वीसबेक से आता है और चेजिस से आता है वो नियरली रिजल्ट सेम आते हैं, तो पाइप में भी हम उसको यूज कर सकते हैं। अब जो हमारे पास चेजिस रिलेशन है वो क्या है, C under root M into I into area.
और जो मेनिंग्स रिलेशन है बच्चों वो क्या है, वन बाय एन आर की पावर टू बाय थ्री यानी एम और एस की पावर हाफ इंटू एरिया। ये डिस्चार्ज का फॉर्मूला है। अगर हम इन दोनों को यहां से इक्वेट कर दें तो उससे हमारे पास सी और एन में रिलेशन आ जाएगा। हमने रिलेशन पढ़ा हुआ है, क्या आता है, C is equal to one by N R की power one by six. This is the relation between the Chezy's and Manning's coefficient. क्या आंसर दिख रहा है यहां से? सो, हमारे पास आंसर दिख रहा है हमें A option is the correct, C is equal to one by N R की power one by six. Next question railway engineering, sir discuss करेंगे इसको।
चलिए फिर से मतलब ये थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास रेलवे इंजीनियरिंग से, जो जनरली पूछा नहीं जाता लेकिन इस बार एग्जाम में देखने को मिले हैं। For a BG track with M plus five sleeper density, find the number of fish plates required for 1 kilometre track. मैं तुम्हें बता दूं यहां तक की इंफॉर्मेशन, ये वाली इंफॉर्मेशन हमारे लिए वैसे भी कोई रिलेवेंस नहीं रखती है, हमें इसकी जरूरत वैसे भी नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी जरा समझते हैं। हमें पता है ब्रॉडगेज के लिए जो लेंथ ऑफ द रेल है वो 13 मीटर होता है। हमारे पास ब्रॉडगेज के लिए जो लेंथ ऑफ द रेल है वो 13 मीटर के बराबर होता है। अब हम ये जानते हैं कि हमें 1 किलोमीटर ट्रैक में पूछा गया है कि कितने number of fish plate required होगी। पहले ये समझो कि हमारे पास नंबर ऑफ रेल्स कितने हो जाएंगे। नंबर ऑफ रेल्स हमारे पास हो जाएंगे 1 किलोमीटर में 1000 मीटर बटे 13 metre. It is going to be nearly near about कुछ आंसर आएगा इसका 76 के बराबर। मतलब इतने नंबर ऑफ रेल्स हैं। जब हम एक किसी रेल को जोड़ते हैं, जब हम एक किसी रेल को किसी एक से किसी दूसरी रेल से जोड़ते हैं, तो यहां पर जो हमारे पास कनेक्शन के लिए जो हमारे पास यहां पर अटैचमेंट लग रहा है वो हमारे लिए क्या कहलाता है, फिश प्लेट कहलाता है। तो यहां पर हमें एक जॉइंट पे एक इस तरफ लगेगी, एक उस तरफ लगेगी, दो नंबर ऑफ फिश प्लेट लगेगी हमारे पास। तो हमारे पास जब भी रेल जॉइंट हो रही है तो हमारे पास एक ही जगह पर, मतलब एक रेल इस तरफ है, एक रेल इस तरफ है, हमारे पास जॉइंट दो है तो चार लग रही है हमारे पास। टोटल मिला के इतने जॉइंट्स बन रहे हैं हमारे पास। तो इंटू अगर 4 कर देंगे तो नंबर ऑफ फिश प्लेट कितनी हो जाएगी हमारे पास, नंबर ऑफ फिश प्लेट कितनी हो जाएगी हमारे पास, 4 टाइम्स ऑफ 76 के बराबर। जितनी रेल्स हैं मतलब जॉइंट बनते चले जाएंगे उतने, और एक पे चार मतलब एक पे दो लग रहे हैं तो हमारे पास चार बनते चले जाएंगे। ऐसे ऐसे में हमारे पास 76 इंटू 4 करते हैं तो ये आंसर हमारे पास नियर अबाउट आ जाएगा कुछ अट्ठाईस नब्बे टू नाइनटी और मतलब ठीक है जो सबसे नियरेस्ट आंसर है वो हमारे पास 308 के बराबर आ रहा है, कुछ इसी के आसपास वैल्यूज आएंगी हमारे पास। तो answer is going to be fourth answer, fourth answer हमारे पास करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है, which level has the internal compensator mechanism to automatically adjust the line of sight. अगर, अ, आप लोगों ने पढ़ा हो ये कि जब हम ऑटो लेवल के बारे में बात करते हैं, ऑटो लेवल डंपी लेवल के बारे में बात करते हैं, तो डिवाइसेस तो हमारे पास कई सारे हैं, सभी के अंदर थोड़े बहुत थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं, उसी कारण से हमारे पास कई तरह के डिवाइसेस हैं लेवलिंग प्रोसीजर के लिए। लेकिन सबसे ज्यादा हमारे पास ऑटो लेवल बेस्ट होता है। रीजन बिहाइंड इट कि इसके अंदर जो लाइन ऑफ साइट है हमारे पास, हम उसको ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर सकते हैं बाय दी इंटरनल कंपनसेटर। मतलब जैसे मैंने तुम्हें कभी पढ़ाया हो तो तुम्हें अगर याद हो कि हमारे पास कभी भी हमें अगर इमेज हमारे क्रॉसर पे पोजीशन पर नहीं बन रही तो हम उसे इंटरनल फोकसिंग या एक्सटर्नल फोकसिंग दोनों ही तरीके से हम उसको फ्रेम करने की कोशिश कर सकते हैं। इंटरनल फोकसिंग मतलब हम अंदर ही एक ऐसा नेगेटिव लेंस लगाते हैं जिससे हम उस इमेज को उस लोकेशन पर फ्रेम कर पाते हैं। एग्जैक्टली सेम वैसे ही हमारे पास यहाँ पर इंटरनल कंपनसेटर होता है इनटू द ऑटो लेवल, इसीलिए हमारे पास ये सबसे ज्यादा इफेक्टिव बन जाता है। तो the answer would be the first answer. अगला क्वेश्चन पूछा है हमारे पास, chemical compounds, chemical compounds such as dichloro diphenyl trichloroethane are applied on wood for the preservation of. अगर ये क्वेश्चन तुमसे मान लो कि डाउटफुल भी बन जाए कि नहीं समझ में आ रहा, आप ये समझ लो डीडीटी का यूज पिछले 30-40 सालों के अंदर इतना ज्यादा हुआ है और गांव के अंदर बहुत ही ज्यादा जितने भी तरह के कीड़े मकोड़े, जितने भी तरह के इंसेक्ट्स होते हैं, जितनी भी तरह की बीमारियां इन सबसे फैलती हैं, उन सबको खत्म करने के लिए डीडीटी का बहुत यूज हुआ। जब बहुत यूज हुआ डीडीटी का तो उस केस में हमारे पास इंसेक्ट्स, आप इस आंसर को लगा सकते थे। फॉक्सीनेस बेसिकली एक डिजीज है, मतलब हमारे किसमें ट्री के अंदर आ जाती है, टिम्बर के अंदर आ जाती है। वेट रोट फिर पानी अल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग की वजह से आता है। Discolouration is basically due to the some amount of basically हमारे पास जैसे कि फंगस है, फंगस की वजह से आ जाता है। उसके लिए हमारे पास DDT will not be useful, DDT हमेशा इंसेक्ट्स के लिए हमारे पास यूजफुल होता है। तो answer would be the third option. Which of the following is not a function of GPS. अब ये क्वेश्चन है, ये कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कभी-कभी दिमाग कंफ्यूज कर देते हैं कि भाई कैसे करें इसको, कैसे हम अप्लाई करें, सही आंसर कैसे गेस करें। तो गेसिंग का हमेशा यूज सोचो कि जीपीएस का यूज कहां पर हो रहा है। आप ओला उबर ऑर्डर मतलब आप बुक करते हैं, आप जोमेटो से फूड ऑर्डर करते हैं, उन सभी केसेस में व्हाट इज हैपनिंग इज आप ट्रैक कर पाते हैं कि वो इंसान कहां पर है। What this companies are doing is basically they are giving you the exact location of the person. हम मेजर कर पाते हैं प्रिसाइज टाइम, वेटिंग टाइम आता है आपके पास कितने मिनट में आने वाला है। मेजरमेंट ऑफ अर्थ वर्क ये बिल्कुल भी नहीं है, कभी ऐसा होता ही नहीं हमारे पास। हम मेजरमेंट अर्थ वर्क मेजर नहीं कर सकते हम जीपीएस और जीआईएस की मदद से। ये हमारे पास एग्जैक्ट लोकेशन बताने की कोशिश करता है, लेटीट्यूड और सॉरी लेटीट्यूड और longitude of he person, moving from one location to other, ये वही आ रहा है, गाड़ी चल रही है बता पा रहा है ये हमें। मॉनिटरिंग ऑफ एनी ऑब्जेक्ट और पर्सनल मूवमेंट, कोई भी मूवमेंट हो रहा है उसको मॉनिटर कर पा रहा है, एग्जैक्ट लोकेशन और पोजीशन बता पाता है हमारे पास। तो कौन सा ऑप्शन नहीं होगा, measurement of earth work will not be the function of GIS GPS.
देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 39, ये हमारा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से क्वेश्चन है। Slope and deflection, slope and deflection जो टॉपिक है वहां से क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये, which of the following is not a method for estimating the slope and deflection in the beam. तो पहला है भाई integration of bending moment equation, जो कि बेसिकली एक मेथड है, राइट। अमित, प्रशांत, मिस्टर शिवम, यचिका, मिस्टर शिवम, आकांक्षा, अनुपम, प्रफुल, सूरज, फटाफट इसका आंसर बताओ क्या होगा। एक है by integration of shear force and load equation, एक है मोहर सर्कल मेथड और एक है मोमेंट एरिया मेथड। तो देखिए मोमेंट एरिया मेथड तो डिफ्लेक्शन की एक मेथड है, क्लियर है। और अगर हम बेंडिंग मोमेंट, हमारे पास इक्वेशन क्या होती है, D two Y upon D X square is equal to क्या होता है, एम अपॉन ई आई। तो इसका इंटीग्रेशन करके हम ये कर सकते हैं। अच्छा, शियर फोर्स और लोड की इक्वेशन क्या होती है, D three Y upon D X cube is equal to shear force upon E I, right, आपको बताया था ये। और ऐसे लोड की क्या बनती है, D four Y upon D X four is equal to loading equation upon E I, right. मतलब कि जो लोडिंग वाली है वो वाई की फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव है, shear force third order derivative, bending moment second order derivative. मतलब ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है। मोहर सर्कल मेथड हम मेनली कहाँ यूज करते हैं, प्रिंसिपल स्ट्रेस और प्रिंसिपल स्ट्रेन की एनालिसिस के लिए करते हैं। सो ये ऑप्शन वैसे भी इसका सही आंसर नहीं होगा, तो third is the correct answer, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा कौन सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं बच्चों। अगला हमारे पास क्वेश्चन है, a combination of two और more pipes connected between two point so that the discharge divide the first junction and rejoin. क्या बोला है क्वेश्चन में, ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन होगा, पैरेलल या सीरीज या हॉरिजॉन्टल में है या वर्टिकल में है, कि जब दो या दो से अधिक पाइप हैं जो कनेक्टेड हैं, दो पॉइंट्स पे कनेक्टेड हैं, ये दो पॉइंट्स हो गए, इस पर दो हमारे यहां पर पाइप्स हैं जो कनेक्टेड हैं, और क्या बोला है, जहां पे डिस्चार्ज डिवाइड होता है, मतलब ऐसी कौन सी कंडीशन है जहां पे डिस्चार्ज पहले बटेगा दो हिस्सों में और वापस से ज्वाइन हो जाएगा। तो ये दो हिस्से जो बनते हैं ये आपको पता है ये हमारे कहां बनते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर। Q बराबर Q1 प्लस Q2, और जो एनर्जी लॉस होता है वो दोनों पॉइंट्स पर क्या होता है, दोनों पाइप्स में क्या होता है, सेम होता है। यानी डिस्चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कहां होता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में होता है। सीरीज में तो डिस्चार्ज दोनों जगह क्या होता है, सेम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, if the granular material in a granular material, granular material के लिए बात कर रहे हैं, ग्रेन्युलर साइज मतलब ये बात कर रहे हैं सॉइल की। The resistance to the sliding on any plane within the soil mass depend on the, तो रेजिस्टेंस टू स्लाइडिंग का मतलब बच्चों क्या हो जाता है, shear strength of the soil.
क्लियर है? तो शियर स्ट्रेन का हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है? अगर हम सभी सॉइल की बात करें तो ये होता है C plus sigma tan phi. What is phi? Phi is angle of internal friction. What is C? C, C is the cohesion and sigma is the normal stress, जिसको इंटरग्रेनुलर स्ट्रेस भी कहा जाता है। क्लियर है? तो सिग्मा क्या हो गया हमारे पास? नॉर्मल स्ट्रेस हो गया, और इफेक्टिव स्ट्रेस भी बोल सकते हैं इसको, सिग्मा बार लगा दें या सिग्मा ही बोल दें। तो हमें क्या दिख रहा है, जो रेजिस्टेंस यानी शियर स्ट्रेन है वो यहाँ पर सी का भी फंक्शन है, सिग्मा का भी फंक्शन है, फाई का भी फंक्शन है। ऑप्शंस देखते हैं, normal force and angle of internal friction, tangential force ये गलत हो गया, टेंजेंशियल फोर्स ओनली गलत हो गया। सो अभी जो करेक्ट आंसर है वो ये है। अच्छा, इसमें कोहेजन भी ऐड कर दे तो भी हम बोल सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन,
चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास सर्वेइंग से है। The meridians that are parallel to the directions taken by freely moving magnetized needle. देखो क्वेश्चन कभी-कभी इतने आसान आ जाते हैं, क्वेश्चन खुद सजेस्ट कर देता है कि आपका आंसर क्या है, मतलब आप गलती से भी गलत नहीं कर सकते। कंपास के द्वारा अगर हमारे पास कोई फ्रीली मैग्नेटाइज नीडल किसी डायरेक्शन में अगर अपने आप को अरेंज कर पाती है, अपने आप को अलाइन कर पाती है, तो फिर वो कौन से मेरिडियन की बात चल रही है? वो मैग्नेटिक मेरिडियन की बात चल रही है। अगर कोई लाइन ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ और सरफेस से होते हुए गुजरती है, उसे बेसिकली ज्योग्राफिक मेरिडियन या फिर हमारे पास ट्रू मेरिडियन कहा जाता है। ग्रिड मेरिडियन मतलब किसी भी स्टेट या किसी भी कंट्री के सेंटर से गुजरने वाली लाइन को अगर हमने मान लिया हमारे लिए एक क्या रेफरेंस मेरिडियन, तो उसे बेसिकली ग्रिड मेरिडियन कहा जाता है। डायनामिक मेरिडियन कुछ होता नहीं है, आर्बिट्रेरी मेरिडियन जरूर होता है। तो हमारे पास यहां से आंसर क्या हो जाएगा हमारा, कंप्लीटली मैग्नेटिक मेरिडियन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों यहाँ पर है ये स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से है, एसएफडी बीएमडी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 43 क्वेश्चन है, एक सिंपली सपोर्टेड बीम हमें दे रखी है जिसकी लंबाई है एल, दो पॉइंट लोड यहाँ पे लग रहे हैं सेम मैग्नीट्यूड, और यहाँ पर बोल रहा है वन थर्ड स्पान पर, मतलब कि जो हमें यहाँ पर ये लोड लग रहे हैं ये one third one third span पे लग रहे हैं, तो ये वन थर्ड पॉइंट लोड का भी टेस्ट है, उसका स्टैंडर्ड रिजल्ट भी हमें पता है। इसका बेंडिंग मोमेंट पूछा है at the left span, left span पर बेंडिंग मोमेंट पूछा है। लेफ्ट स्पान मतलब ये वाले को हम मान लीजिए ए मान लेते हैं, इस पर हमें बेंडिंग मोमेंट पूछा है। हमें कुल मिलाकर ए पर बेंडिंग मोमेंट बताना है। क्या सही आंसर होगा? ऑप्शन है P L by three, two P L by three, P L और जीरो।
Akanksha, Yachika, Suraj, civil, mister Shivam, Aman. Left support पर, मतलब ये क्वेश्चन में तो कुछ सोचने की जरूरत नहीं, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। लेफ्ट सपोर्ट मतलब ये हिंज पॉइंट है और हिंज पॉइंट पर हम जानते हैं बेंडिंग मोमेंट कितना होता है बच्चों, जीरो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर जीरो। बाकी फिर भी अगर इसका शियर फोर्स डायग्राम अगर हम से पूछा जाता तो शियर फोर्स डायग्राम इसका ऐसा होता है, क्लियर है, इस प्रकार से इसका, सॉरी बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, तो ये इसका बीएमडी है और ये वाली वैल्यू यहाँ पे होती है PL by three and this is plus. और अगर इसका शियर फोर्स डायग्राम पूछेंगे तो शियर फोर्स डायग्राम यहाँ से इतने पॉइंट का रेक्टेंगल प्लस बनेगा और यहाँ से रेक्टेंगल का माइनस बनेगा, ये पी हो जाएगा और ये भी पी हो जाएगा। तो बॉटम वाला जो है वो इसका शियर फोर्स डायग्राम है। बीच में शियर फोर्स पूछे तो जीरो होगा और बीच में बेंडिंग मोमेंट पूछे तो पी एल बाई थ्री होगा कांस्टेंट, पी एल बाई थ्री। अभी पूछा है लेफ्ट पर bending moment, simple answer is zero. Next question पर आते हैं बच्चों। Which of the following oxides is present in highest proportion in OPC? Ordinary Portland cement में कौन सा ऑक्साइड्स ज्यादा मात्रा में मौजूद है? क्या आंसर होगा बच्चों इसका? लसेक इम्सा। मैंने आपको बताया था कि एक सीमेंट को याद रखने के लिए हम कबीले के सरदार का नाम याद रखेंगे और उस कबीले के सरदार का नाम क्या है? लसेक इम्सा। Lime, silica, alumina, calcium sulphate, iron oxide, magnesia, clear, और सल्फर एंड एक और क्या हो जाएगा, ए फॉर अल्कली।
अल्कलीज।
तो यहां पर लाइम का जो प्रपोर्शन है वो सबसे हाईएस्ट होता है, कितना होता है? 62 टू 67%। और सिलिका का देन सेकंड होता है, कितना होता है? 17 से 25%।
और ये क्या दे रखे हैं हमें? अल्कली ऑक्साइड्स दे रखे हैं बेसिकली, ठीक है,
तो ये अल्कली हो गए, sodium and magnesium oxides, water soluble basis, CaO and SiO2, ये सिलिका हो गया और ये हमारे पास सी हो गया। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? थर्ड।
थर्ड।
अगले ऑप्शंस, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is not an assumption of the Rankine theory? कौन सा रंकाइन थ्योरी का अजम्पशन नहीं है? क्वेश्चन सॉइल मैकेनिक्स से है। कौन सा रंकाइन थ्योरी का अजम्पशन नहीं है? आप लोगों को इसका आंसर बताना है। इसमें पहला ऑप्शन है vertical boundary formed by vertical break of the soil surface, soil is homogeneous and dry, soil is cohesive, semi infinite mass of the soil bound by horizontal surface. इन्होंने नॉट पूछा है। देखिए जो रंकाइन थ्योरी जब इसको हम रिफर करते हैं, वर्टिकल बाउंड्री बैकफिल यहां पर इन्होंने माना है, सही स्टेटमेंट है। Soil is homogeneous and dry, ये भी स्टेटमेंट सही है। सॉइल सेमी इनफाइनाइट मास है, ये भी सही है। यहां पर ये कोहेजन लेस सॉइल के लिए रंकाइन ने थ्योरी दी थी, तो जो कोहेसिव वाला है ये यहां पर हमारा गलत हो जाएगा। तो third is the correct answer. Clear है?
थर्ड हमारे पास क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। कोहेजन लेस के लिए रंकाइन थ्योरी एप्लीकेबल है।
चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the question is from surveying. पूछा गया है if the perimeter of traverse is 2000 metre के बराबर है perimeter and the amount of closing error is 10 metre, then the relative closing error would be. अगर आपको पता हो रिलेटिव क्लोजिंग एरर हमारे पास निकल कर आता है जितना भी हमारे पास टोटल एरर है divided by the perimeter of the traverse. तो जितना भी एरर है डिवाइडेड बाय पेरीमीटर, एरर है हमारे पास 10 मीटर के बराबर और पेरीमीटर है हमारे पास 2000 मीटर के बराबर, तो this would come out to be as direct value आ जाएगी हमारे पास 1/200 और 1/200 would come out to be as कितना आ जाएगा 0.005 आ जाएगा, right. This would come out to be as 0.005, क्योंकि 1/2 होता है 0.5, तो फिर उसको जब हम दो बार वो करेंगे तो हमारे पास 0.5 0.005 आ जाएगा हमारे पास answer. That would be the correct answer.
देखिए जो क्वेश्चन नंबर 47 है ये यहाँ पे क्रैंक बार या बेंट अप बार के बारे में पूछ रहा है। तो इस क्वेश्चन को हम एस्टिमेशन कॉस्टिंग में भी ले सकते हैं क्योंकि ये बार बेंडिंग शेड्यूल के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन हम आरसीसी का बॉन्ड चैप्टर से भी कंसीडर कर सकते हैं। क्वेश्चन में क्या है, जब भी हम बार को हमने ऐसे बेंड करा और कितने डिग्री पर हमने बेंड करा बार को, 45 डिग्री पर बेंड करा, तो जितने पोर्शन में बेंड करा, मान लीजिए ए बी पोर्शन की बात कर रहा है, वो सिर्फ इतना पूछ रहा है, for a 45 degree cranked और bend up bar the inclined length of the crank is equal to, ये जो इंक्लाइंड लेंथ है ये ए बी वाली जो पोर्शन है ये सिर्फ इतने पोर्शन की लंबाई हमसे पूछ रहा है, तो कितनी होगी ये तो आप बता सकते हैं। सिंपल ट्रिग्नोमेट्री हमें यहाँ पे लगानी है। शिवम, आकांक्षा, अनुपम, प्रशांत, जयश्री, इसका आंसर बताइए क्या आंसर होगा। देखिए यहां पर ये जो हमारे पास डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये डी है, इफेक्टिव डेप्थ 45 डिग्री है, तो ये भी बच्चों कितना हो जाएगा इफेक्टिव डेप्थ। तो आप जानते हैं ये डी है, ये डी है, तो ये कितना हो जाएगा root two D by Pythagoras theorem. अब ये रूट टू डी हो गया, रूट टू डी को हम क्या बोल सकते हैं वन फोर डी, और हम बोल सकते हैं one point four two D. So one point four two D is the correct answer. तो हमारे पास इसका करेक्ट आंसर हो गया ए ऑप्शन 1.42। क्लियर? एक सही आंसर दिया था आकांक्षा, शिवम, अनुपम ने, वेरी गुड।
चलिए तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास again from the railway engineering. इस बार मतलब जिन लोगों को रेलवे आता था उन लोगों का एसएससी के 4-5 क्वेश्चन तो वैसे ही सही होंगे, इतने आसान सवाल पूछे गए।
तो the clear minimum perpendicular distance between the inner faces of two rail, जब भी दो कोई हमारे पास रेल्स होती हैं तो ये जो दो रेल्स के बीच का जो हमारे पास डिस्टेंस होता है, ये डिस्टेंस हमारे पास हमारा गेज डिस्टेंस कहलाता है। क्या कहलाता है हमारे पास ये गेज डिस्टेंस, इनर से इनर तक का हमारे पास this is referred as the gauge distance. तो डायरेक्ट रेल गेज कह सकते हैं उसे। रेलवे इंजीनियरिंग के अंदर क्रॉस स्लोप मतलब कुछ ऐसा होता है नहीं वैसे। Super elevation yes is a concept जो कि वर्टिकल डिफरेंसेस हैं इन दोनों के बीच में। बाहर वाली रेल को ऊपर उठा देंगे तो वर्टिकल डिफरेंस कितना आएगा इनर और आउटर के बीच में, वही सुपर एलिवेशन कहलाएगा। कैम्बर जैसी कोई बात होती नहीं रेलवे के अंदर, तो it is basically the rail gauge that is the correct answer. अगला क्वेश्चन है हमारे पास, in oven drying method the soil sample is kept in the oven for about. तो क्वेश्चन बहुत आसान सा है, जब हम ओवन ड्राइंग मेथड मतलब जब हम वाटर कंटेंट निकाल रहे होते हैं तो वहाँ पर हमारे पास अलग-अलग सॉइल कंडीशन के लिए अलग-अलग हम बेसिकली टाइम लेके चलते हैं। जब सॉइल कंटेंट अलग-अलग होते हैं उसमें से नॉर्मली हम 24 आवर्स लेके चलते हैं हमारा टाइम पीरियड, ठीक है। अदरवाइज सिचुएशन विल चेंज, अगर ऑर्गेनिक सॉइल है थोड़ा कम ले लेंगे, लेकिन हमारे पास usually it is taken out to be 24 hours के बराबर,
और टेम्परेचर कितना लेते हैं इसमें ओवन ड्राइंग मेथड के अंदर हम 100 प्लस 5 डिग्री मतलब 105 के आसपास हम 105 के बीच में हम टेम्परेचर लेके चलते हैं।
100 से 105, इससे ज्यादा बढ़ा देंगे तो फिर हमारे पास क्या,
ज्यादा टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा, जो स्ट्रक्चरल वाटर है वो रिमूव हो जाएगा, और अगर स्ट्रक्चरल वाटर रिमूव हुआ तो सॉइल अपनी आइडेंटिटी लूज कर देगी। सो हमें ये ध्यान रखना है कि जो टेम्परेचर है वो कितना होगा 105, एंड जो टाइमिंग होगा वो कितना होगा 24 आवर्स।
चलिए क्वेश्चन पूछा है अगला is again from the, uh, irrigation engineering, defective outlet and head regulator. पहले तो ये समझना पड़ेगा हेड रेगुलेटर का पर्पस क्या होता है, ठीक है। Along with inadequate slope and not regime section, not regime section का मतलब समझना पड़ेगा, ठीक है। Results in dash of the channel, क्या क्या होता है, सिल्टिंग, अलाइनमेंट या स्काउरिंग या सेडिमेंटिंग। तो हेड रेगुलेटर का पर्पस क्या होता है, हेड रेगुलेटर बेसिकली काम करता है कि आपके कैनाल के अंदर, चैनल के अंदर कितना डिस्चार्ज जाए, साथ ही साथ ये कंट्रोल करता है सेडिमेंट्स को, तो सेडिमेंट कंट्रोल बेसिकली इसका पार्ट होता है। अब बात आती है कि अगर डिफेक्टिव है हमारा आउटलेट और हमारा हेड रेगुलेटर, दोनों ही हमारे लिए डिफेक्टिव बन जा रहे हैं, तो डिफेक्टिव बन जाने से क्या होगा, सेडिमेंट जो सिल्ट पार्टिकल है वो हमारे कहां पे आ जाएँगे, कैनाल के अंदर आ जाएँगे। और नॉट रिजिम सेक्शन है मतलब ये हमारे पास जैसे जैसे फ्लो में आगे बढ़ रहे हैं इसका जो कोर्स है वो चेंज हो सकता है, मतलब इसके पैरामीटर चेंज हो सकते हैं, डेप्थ या जो हमारा क्रॉस सेक्शन है वो चेंज हो सकता है। मतलब कि अलाइनमेंट डिस्टर्ब नहीं होगा क्योंकि चैनल सेक्शन सही है, स्काउरिंग के चांसेस नहीं है क्योंकि हमारे पास हमारा हेड रेगुलेटर अवेलेबल नहीं है, तो डिस्चार्ज कंटिन्यूसली आता रहेगा, उससे दिक्कत नहीं होनी। Sedimenting is basically not the property here. Silting हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि हमारा जो रिवर से जो सेडिमेंट पार्टिकल आते चले आ रहा है वो इकट्ठा होता चला जाएगा अगर रेगुलेटर हमने नहीं लगाया तो। ठीक है। In English formula the calculation of peak drain discharge is applicable to. जब भी हम अलग-अलग कंडीशंस में पीक ड्रेन डिस्चार्ज निकालते हैं तो we usually have different methods, जिनमें से एक मेथड अगर कभी आपने नाम सुना हो the method is referred as Dickens method, या फिर आपने नाम सुना हो राइज मेथड, या फिर आपने नाम सुना हो इंग्लिश मेथड। तो ये सारी अलग-अलग मेथड्स हैं, अलग-अलग एरियाज में मॉडलिंग करके स्टडी करके बनाई गई। तो हर एक मेथड के लिए अपने अपने एरिया की एप्लीकेबिलिटी है। If you talk about the Rives method, ये राइज मेथड साउथ इंडिया में काम करती है, मतलब साउथ इंडिया के एरियाज के लिए एप्लीकेबल है। डिकिंस मेथड नॉर्थ इंडिया के एरियाज के लिए एप्लीकेबल है। English method is in between, जो हमारे पास महाराष्ट्र सौराष्ट्र वाला रीजन बन जाता है, जहां जिस, जिसको हम यहां पर, यहां पर रिलेट कर रहे हैं ओल्ड बॉम्बे स्टेट वाली कंडीशन में। तो हमारे पास यहां पर यहां भी दे रखा है ओल्ड बॉम्बे स्टेट, यहां भी दे रखा है ओल्ड बॉम्बे स्टेट। बात आती है कि जो शेप होता है हमारे पास वो सर्कुलर शेप नहीं होता, is basically a fan shaped catchment, जिसके लिए बेसिकली इंग्लिश फॉर्मूला एप्लीकेबल होता है। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। हमारे पास the answer would be the third one would be the most appropriate answer. On which of the following factors does the duty of irrigation water not depend? तो ऐसे क्या फैक्टर है जिसपे इरिगेशन वाटर की ड्यूटी डिपेंड नहीं करेगी? भाई अगर आपने कल्टीवेशन प्रैक्टिस बदल दी, ज्यादा अच्छी प्रैक्टिस ले आए तो कम पानी लगेगा, हमारे पास इस पे डिपेंड करेगा। टाइप ऑफ सॉइल पे डिपेंड करेगा, ज्यादा परमिएबल है तो ज्यादा पानी लग जाएगा, कम परमिएबल तो कम पानी लगेगा। टाइप ऑफ क्रॉप पे डिपेंड कर जाएगा, कोई क्रॉप ज्यादा पानी लेता है, कोई कम लेता है। तो इसमें हमारे पास पॉपुलेशन ऑफ लोकेलिटी पे डिपेंड बिल्कुल भी नहीं करेगा, क्योंकि हम इरिगेशन की बात कर रहे हैं, पब्लिक सप्लाई की बात कर ही नहीं रहे। The another question,
देखिए क्वेश्चन नंबर 53 जो है ये हमारे पास सॉइल, अ, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन में पूछा है कि for isotropic homogeneous body the ratio of lateral strain to axial strain और लेटरल स्ट्रेन टू लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन के रेशियो को हम क्या बोलेंगे? तो क्या इसका आंसर होगा बताइए? Modulus of elasticity, plasticity index, Poisson's ratio और yield value. What is the correct answer?
Modulus of elasticity, plasticity index, Poisson's ratio, yield value. तो सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें पॉइजन्स रेशियो, सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, according to I S 456 the anchorage value of a standard U type hook shall be equal to X times the diameter of the bar where X is. So देखिए एनकरेज वैल्यू के लिए हमारे पास क्या क्राइटेरिया है, क्या कोडल प्रोविजन है। एनकरेज वैल्यू के लिए हमारे पास कोडल प्रोविजन है, हर 45 डिग्री के बैंड पर हम कितना देते हैं, 4 times the diameter of the bar. तो अगर 90 डिग्री बैंड पूछेंगे तो हम कितना आंसर मार्क करेंगे, 85। या ना यहाँ पे इन्होंने बोला standard U type hook, U type hook का मतलब होता है 180 डिग्री बैंड। तो 180 डिग्री बैंड के लिए आंसर कितना हो जाएगा इसका, 16 times the diameter of the bar. So what is the correct answer, 12, 20, 16 and 8। So 16 is the correct answer. Next आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, X is the measure and adjustment of price level for a goods and services across a broad sector for the of, of the economy where X is. तो क्वेश्चन हमारा इंजीनियरिंग इकोनॉमिक्स है, सर इसको डिस्कस करेंगे।
So X is basically the measure and adjustment of price level. जब भी हम किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस लेवल को एडजस्ट करते हैं तो उस केस में हमारे पास वो बेसिकली कहलाता है indexation, is basically referred as the indexation. बाकी सारे टर्म्स बहुत ज्यादा रिलेटेबल है नहीं, तो डायरेक्टली इसका आंसर जो है वो हमें ध्यान रखना है। The specific gravity of soil solid is determined by, तो अभी हम लोगों ने जब देखा था ओवन ड्राइंग मेथड के बारे में, तो ओवन ड्राइंग मेथड हमारे पास वाटर कंटेंट निकालने के लिए एप्लीकेबल है। Sand bath method is again for the water content अगर हमें निकालना हो। पिक्नोमीटर मेथड है जो दोनों काम करती है, लेकिन यहां पर पूछा गया स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालना है, pycnometer method is basically the correct answer. Sieve analysis हमारे पास जो है वो यहां पर एप्लीकेबल नहीं है, वो हमारे पास पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन में के काम आ जाता है।
तो सीव एनालिसिस किसके लिए होगी, ग्रेडेशन के लिए होगी, पिक्नोमीटर दोनों के लिए है, और ये जो है ये सिर्फ वाटर कंटेंट। तो सही आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, पिक्नोमीटर मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 57, if a structural steel member having an ultimate strength of 1100 unit is to be re-, uh, designed for a resisting buckling, then design strength to be considered as per the Indian standard condition shall be. So अगर हम यहाँ पर बात करें I S 456 मेंशन है, मतलब ये जो क्वेश्चन है ये आरसीसी का है, यहाँ पर हमें अल्टीमेट स्ट्रेंथ दे रखा है 1100 यूनिट, राइट। हमने ये पढ़ा है कि जब हम किसी भी कॉलम को बकलिंग, बकलिंग मतलब हम बकलिंग भी उसमें कंसीडर कर रहे हैं, मतलब मिनिमम इसेंट्रिसिटी कंसीडर कर रहे हैं, तो हम एक कॉलम को जो डिजाइन करते हैं उसका डिजाइन लोड जो लेते हैं वो हमने पढ़ा है हम कितना डिक्रीज कर देते हैं, 10% हम यहां पर डिक्रीज कर देते हैं।
तो 1100 का अगर हम 10% डिक्रीज करेंगे तो यहाँ पर यानी लगभग 90 इसको लेंगे तो हमारे पास लगभग नियर अबाउट जो आंसर है वो कितना हो जाएगा, 1000 यूनिट के आसपास हो जाएगा। मतलब ये 110 होगा यहाँ पर, इसका 10%, 110 कम करेंगे नियर अबाउट 1000 यूनिट आंसर आएगा। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है उसमें से ज्यादा जो हमारे पास ऑप्टिमम है वो है 1000 यूनिट। ये हमने पढ़ा हुआ है, कोडल प्रोविजन है कि जब भी शॉर्ट कॉलम को डिजाइन करेंगे तो जितना अल्टीमेट कैपेसिटी होता है उसका हम 10% डिक्रीज करके ही उस डिजाइन लोड को उसके लिए उसको डिजाइन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन है the capacity of doing work by skilled labour in the form of quantity of work per day is known as. क्या सही आंसर होगा? Percent labour, output of a labour, product of a labour और आउटटर्न ऑफ ए लेबर। देखिए capacity of doing work by any skilled labour के अलग-अलग नाम है। इसको टास्क भी बोलते हैं, इसको आउटटर्न भी बोलते हैं, इसको वर्क पर डे भी बोलते हैं, इसका एक और नाम है, इसे लेबर कांस्टेंट भी कहा जाता है। क्लियर? तो यहां से जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, four, outturn of a labour. 8 hours के वर्किंग पीरियड में कोई भी स्किल्ड लेबर कितना काम कर सकता है एक दिन में 8 आवर्स के वर्किंग पीरियड में, उसे हम आउटटर्न या टास्क बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है during painting white lead is added to the paint and it act as. So जो हमारा व्हाइट लीड है वो कैसे ऐड करेगा, as a carrier, dryer, pigment और बेस।
तो आप लोगों ने मतलब पढ़ा होगा कि जब हम पेंट के अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करते हैं तो हमने पढ़ा है बेस में हमारे पास सबसे बेस्ट हमारा जो बेस्ट जो बेस होता है वो लिथोफोन होता है, और लिथोफोन के अलावा आपने व्हाइट लेड भी पढ़ा होगा और साथ ही साथ आपने रेड लेड भी पढ़ा होगा। तो ये बेसिकली हमारे पास कुछ बेसेस होते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया व्हाइट लेड कौन है इनमें से, तो वो हमारे पास बेस को ही रिप्रेजेंट करता है, but there are different pigment, pigment जो हम यूज करते हैं। ड्रायर्स आपने कई सारे नाम सुनोगे जिनमें से जो रेड लेड होता है is basically a best dryer also, यही हमारे पास बेस्ट ड्रायर के रूप में भी जाना जाता है। दोनों काम करता है, बेस की तरह भी काम करेगा, ड्रायर की तरह भी काम करेगा। एक होता है कैरियर और व्हीकल। जितने भी हमारे पास रॉ लिनसीड ऑयल होते हैं या डबल बॉइल्ड लिनसीड ऑयल जितना भी होता है, ये जितने भी ऑयल जो आप पढ़ते हैं जो सारे के सारे बेसिकली हमारे पास एक कैरियर और व्हीकल की तरह काम करते हैं। तो आंसर यहां पर हो जाएगा हमारे पास base would be the correct answer. अगला पूछा गया है हमसे, in which type of in which type of barrier is most of the ponding done by gates and smaller और nil part of it is done by the raised crest. मतलब आपके पास कहीं पानी का लेवल फिल्ड अप है और आप इसको रेज करा पा रहे हो by the help of the gates, जो गेट्स आपके पास यहां पर लगे हुए हैं। तो ऐसा स्ट्रक्चर बेसिकली कहां देखने को मिलता है हमारे पास? बराज की बात चल रही है। किसकी बात चल रही है? बराज की बात चल रही है। वियर हो गया, वियर विथ शटर या विदाउट शटर कोई बात कर लो, उसे पानी हमेशा ऊपर से ही जाएगा। तो सिर्फ वियर हो नहीं सकता, वियर विदाउट शटर और वियर विथ शटर हो नहीं सकता। The barrage would be the most appropriate answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा है during concrete mix design process what happen to its free maximum water cement ratio when grade of concrete is increase. So इस क्वेश्चन को हम आरसीसी में भी अगर हम कंसीडर कर सकते हैं या कंक्रीट टेक्नोलॉजी या बिल्डिंग मटेरियल के अंदर भी हम इसे कंसीडर कर सकते हैं। सो, अगर हम यहाँ पर देखें कि ग्रेड ऑफ कंक्रीट बढ़ रहा है, क्वेश्चन में क्या बोला है, ग्रेड ऑफ कंक्रीट बढ़ रहा है, तो वाटर सीमेंट रेशियो को क्या होगा? तो एब्राम्स लॉ भी हमने पढ़ा हुआ है, और एब्राम्स लॉ क्या बोलता है? एब्राम्स लॉ ये बोलता है कि जो आपका स्ट्रेंथ है is inversely proportional to the water cement ratio, right. तो अगर ग्रेड ऑफ कंक्रीट बढ़ रहा है, इसका मतलब हम M5 से M10, M20, मतलब स्ट्रेंथ, बेसिकली स्ट्रेंथ यानी FCK बढ़ रहा है तो स्ट्रेंथ बढ़ रहा है, स्ट्रेंथ बढ़ रहा है मतलब वाटर सीमेंट रेशियो क्या होगा बच्चों, डिक्रीज होगा। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकंड डिक्रीज। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास यहां पर, consider the following statement with regard to the cubical content method. Cubical content method कहां पर आता है, ये क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, क्वांटिटी सर्विंग एंड कॉस्टिंग, जिसमें हम जो एस्टिमेटेड की मेथड्स हैं अलग-अलग, जो प्रिलिमिनरी एक मेथड होती है हमारे पास और एक होती है हमारे पास, आ, डिटेल्ड एस्टिमेट। तो एक प्रिलिमिनरी एस्टिमेट हो गया, उसके अंदर भी तीन मेथड्स आती हैं, एक आती है प्लिंथ एरिया मेथड, एक आती है क्यूबिकल कंटेंट मेथड, एक आती है अप्रोक्सीमेट क्वांटिटी मेथड। तो ये क्यूबिकल कंटेंट वाली जो प्रिलिमिनरी एस्टिमेट की एक वैरायटी है उस पर बेस्ड क्वेश्चन है। पहला स्टेटमेंट है length and width should be taken as external dimension of the building at floor level. मतलब फ्लोर लेवल पर, जैसे सपोज मान लीजिए हमारे पास एक फ्लोर है, तो इसमें हमारे पास इंटरनल डायमेंशन भी होंगे, एक्सटर्नल भी होंगे, तो हमें क्या एक्सटर्नल डायमेंशन लेना है फ्लोर पे। अगला है height should be taken from the floor level to the top of the roof. Clear, height क्या फ्लोर लेवल से टॉप तक लेनी है? तो ये दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा सही है? Only statement 2 is, uh, true, both first and second are false, both 1 and 2 are true, and fourth है ओनली स्टेटमेंट फर्स्ट इज ट्रू। तो इसका आंसर आप लोग बताइए क्या होगा। देखिए जो दोनों स्टेटमेंट है बच्चों, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि यहां पर जो हम एरिया लेते हैं क्यूबिकल कंटेंट के अंदर हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, हम बेसिकली एरिया में लेंथ का मल्टी, अ, हाइट का मल्टीप्लाई करते हैं, और जो एरिया हम यहाँ पे लेते हैं वो प्लिंथ एरिया लेते हैं, और प्लिंथ एरिया में हमेशा आउट टू आउट ही डायमेंशन लिए जाते हैं। ठीक, एट, किसी भी फ्लोर लेवल पे बाहर से बाहर तक डायमेंशन मेजर करते हैं। तो ये भी सही है, ये भी सही है, यानी third is the correct statement, both first and second are true. Next case में चलेंगे।
अगला क्वेश्चन है सर्वेइंग से।
क्वेश्चन में दे रखा है आपको RL of a point is 120 metre and elevation of the instrument is 1 metre. तो सिंपल सा फंक्शन है आपके पास कि भाई आपके पास एक आपने एक इंस्ट्रूमेंट पुटअप किया और उसको जो है वो पीछे आपने जो है वो बेंचमार्क मार्क कर लिया, इसका आपको आरएल दे रखा है 120 मीटर के बराबर, राइट। और जो इंस्ट्रूमेंट की हाइट है इन्होंने मेजर करके दे दी है 1 मीटर के बराबर, ठीक है। और बोला गया है if a contour line of 119 metre is to be plotted, तो कोई एक कंटूर लाइन है 119 मीटर की, उसको प्लॉट करना है, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पर रीडिंग कितनी आएगी, तो हमारे पास अगर ये वाला आरएल पता है मुझे 119 मीटर, और मुझे ये पता चल चुका है कि मेरा लाइन ऑफ साइट का जो आरएल है वो आ जाएगा 121 मीटर, तो ये मेरे पास रीडिंग कितनी आनी चाहिए, 2 मीटर के बराबर की। The staff should be, the reading of the staff should be 2 metre. A वाला हमारे पास जो है वो सही आंसर आ जाएगा।
देखिए अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, ये स्टील स्ट्रक्चर से हमारा क्वेश्चन है। What will be the effective length of a discontinuous strut comprised of a single angle connected with more than one bolt in the plane of gusset? L जो है एक्चुअल लेंथ यहां पर दे रखा है। सो ये डिसकंटिन्यूस स्ट्रट है, मतलब कि हमारे पास एक कंप्रेशन मेंबर के लिए इन्होंने इफेक्टिव लेंथ का पूछा हुआ है। क्लियर? हमारे पास इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू इन्होंने पूछी है 0.7 L, 0.9 L, 1 L और 0.85 L। तो इसमें जो स्टेटमेंट है ये हमारा इंडस्ट्रियल रूफ से क्वेश्चन है स्टील का, और डिसकंटिन्यूस स्ट्रट के लिए जनरली अगर हमारे पास एक एंड फिक्स्ड हो और एक एंड हिंज्ड हो तो उसके लिए इफेक्टिव एंड कितना होता है 0.8 एल। बट ये क्वेश्चन इंडस्ट्रियल शेड का है, जब भी डिसकंटिन्यूस स्ट्रट, स्ट्रट का मतलब क्या होता है इंक्लाइंड कंप्रेशन मेंबर, ये जनरली कहेंगे रूफ ट्रस में, तो उसका डायरेक्ट नियम है कि इसके इस कंडीशन में ये वैल्यू 0.85 एल ली जाती है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ। ये इंडस्ट्रियल शेड से है, इसमें अलग-अलग कंडीशन है। जैसे अगर सिंगल एंगल कंडीशन है, यहां पर इस टेबल से भी हम इसको देख सकते हैं, सिंगल एंगल अगर है और एक रिवेट है तो 0.8 या 0.85 हो जाएगा, टू रिवेट टू बोल्ट है तो 0.85, वन रिवेट वन बोल्ट है तो एल हो जाएगा। वहीं पर डबल एंगल है तो उसके लिए भी अलग-अलग सबकी कंडीशन है, ये कोडल प्रोविजन है। तो हमें अभी जो पूछा है वो सिंगल एंगल के लिए पूछा है, तो आंसर है 0.85। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The value of the property recorded in the municipality register for analysing the municipal tax amount to be collected from the owner is called. क्या इसे बोला जाएगा? Salvage value, market value, book value या एक्सेस्ड वैल्यू, असेस्ड वैल्यू।
देखिए सेल्वेज वैल्यू को तो आपको पता है ये क्या होता है, यूटिलिटी पीरियड के बाद उसको विदाउट डिसमेंटल अगर हम करके सेल करें तो जो होगी वो सेल्वेज। मार्केट वैल्यू किसी भी पर्टिकुलर टाइम में उस, अ, कंडीशन की, उस कमोडिटी किसी भी टाइम पे कितनी वैल्यू है वो मार्केट वैल्यू है, जिसमें कोई भी, अ, बायर उसे परचेस कर सकता है। बुक वैल्यू जो है वो यहाँ पर हमारे पास वह वैल्यू होती है जो हम बुक्स यानी बही मूल्य भी इसको बोलते हैं, जो हम बुक्स में, रिकॉर्ड बुक्स में हम नोट करते हैं जो भी कमोडिटी है। सो, यहाँ पर पूछा है म्यूनिसिपल टैक्स अमाउंट के लिए कौन सी होगी, तो उसका जो सही आंसर है बच्चों वो है हमारे पास असेस्ड वैल्यू। ये म्यूनिसिपैलिटी कंडीशंस या म्यूनिसिपल टैक्सेशन के लिए इसको असेस्ड वैल्यू कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आते हैं। Question number 66, R is the horizontal distance, D is diameter of the earth, then usually the correction due to curvature in leveling, उसे क्या कहा जाएगा? चलिए दिख रहा है ये सभी को? हाँ, बफरिंग हो रहा होगा बच्चों, 2 मिनट उसमें वेट करें, थोड़ा सा इंटरप्शन हुआ है, वो 2 मिनट में कंटिन्यू हो जाएगा। सभी को आवाज आ रही है प्रॉपर मेरी? क्वेश्चन सर्वेइंग का है, क्या सभी को आवाज आ रही है?
चलिए, तो हमारे पास if R is the horizontal distance and D is the diameter of the earth, then usually the correction due to curvature in levelling is given by. तो देखो जब भी लेवलिंग हम करते हैं तो लेवलिंग करते वक्त हमें ये ध्यान देने की जरूरत पड़ती है कि वहाँ पर हमारे पास कर्वेचर ड्यू टू करेक्शन लगता है और साथ ही साथ हमारे पास कर्वेशन, कर्वे, करेक्शन ड्यू टू रिफ्रैक्शन लगता है। दो तरह के हमारे पास करेक्शंस लगते हैं। ये करेक्शन हमारे पास is basically referred as D square by two R के बराबर होता है, और वहीं पर हमारे पास जब हम इसकी बात करते हैं तो ये वैल्यू हमारे पास one by seventh of C C के बराबर होती है। तो यहाँ पर हमारे पास जो करेक्शन ड्यू टू कर्वेचर है लेवलिंग में, उसका आंसर तो D square by two R हो जाएगा। If the question would have asked कि हमारे पास सी आर कितना होता है, तो वो हो जाएगा हमारे पास वन सेवेंथ ऑफ किसके, वन सेवेंथ ऑफ सी सी के बराबर। ठीक है, फाइन। तो आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट वाला।
Which of the following will have more viscous bitumen? More viscous bitumen मतलब जो ज्यादा गाढ़ा हो, और जो ज्यादा गाढ़ा होगा उसका पर्पस क्या होगा समझते हैं जरा। ये वेट कोट कोई टर्मिनोलॉजी मतलब नहीं है, बॉटम कोट कोई टर्मिनोलॉजी मतलब नहीं है, मतलब है प्राइम कोट और टेक कोट से। प्राइम कोट का मतलब होता है वॉइड्स को सील करना, तो वॉइड्स को सील करना अगर इसका पर्पस है तो इसको लेस विस्कस होना पड़ेगा, तभी जाकर ये वॉइड्स में फिल हो पाएगी। और फिर बात आती है टेक कोटिंग की, जब हम दो अलग-अलग लेयर्स ऑफ बिटुमिन के बीच में हम बॉन्डिंग बनाना चाहते हैं तो हम बिटुमिन की जो है वो एक लेयर डालते हैं जिसे हम टेक कोटिंग कहते हैं। तो यहां पर हमारे पास हमें बाइंडिंग करवाना है, हमें बाइंडिंग करवाना है दो लेयर्स के बीच में, तो यहां पर हमारे पास मोर विस्कस हमारा बिटुमिन चाहिए। तो answer would be the fourth one, tack coat. अगला पूछा गया है the sea shore gravels are of which of the following type. तो सी शोर ग्रेवल्स है हमारे पास, बहुत ज्यादा जब वाटर का मूवमेंट होता है और वाटर के अंदर ही इनका बहुत ज्यादा मूवमेंट होते रहता है तो इनके जो एजेस होते हैं वो कंप्लीटली क्या हो जाते हैं, राउंड ऑफ हो जाते हैं। तो यहां पर हमारे पास इरेगुलर शेप होगा नहीं, एंगुलर शेप होगा नहीं, फ्लेकी शेप होगा नहीं। आंसर बहुत ही सिंपल सा है, राउंडेड हो जाएंगे, इनमें कहीं पर कोई हमारे पास चांस बनेगा ही नहीं। ठीक है, the answer would be rounded. अगला क्वेश्चन है हमारे पास,
Question is the phenomena of increase in the volume of given mass of sand caused by the film of water pushing the sand particle apart. मतलब कि यहाँ पर क्या बोला है, सैंड पार्टिकल के अंदर उनका वॉल्यूम बढ़ जाना, अल्टीमेटली पार्टिकल उन, अ, वाटर पार्टिकल उसके बीच में जाना, वाटर फिल्म बनना और उनको पुश करना जिससे उसका वॉल्यूम बढ़ेगा, तो उसे क्या बोलते हैं? बल्किंग, वाटर एब्जॉर्प्शन, लीचिंग या chalking. What is the correct answer? Bulking कहा जाएगा, वाटर एब्जॉर्प्शन बोलेंगे, लीचिंग बोलेंगे या चॉकिंग बोलेंगे। इसका सही आंसर है बल्किंग। और आपको पता है बल्किंग का मैक्सिमम जो हमें देखने को मिलता है कंडीशन, मैं आपको मैक्सिमम बल्किंग हमें कहां देखने को मिलेगी ये भी ध्यान रखना। मैक्सिमम बल्किंग हमें मिलेगी 4 से 5% के बीच में, ये ध्यान रखना। और जो फाइन सैंड में सबसे ज्यादा होगी, देन मीडियम सैंड में, कोर्स सैंड में। रीजन क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स। कोर्स में ग्रेविटी ज्यादा होगी, वेट ज्यादा होगा तो कम होगी, मीडियम में थोड़ी ज्यादा होगी और फाइन सैंड में बल्किंग ज्यादा होगी। और मैक्सिमम बल्किंग हमारी 38% तक होती है, ठीक, मोर देन 30%। और किस मॉइस्चर कंटेंट में होती है? 4 टू 5% के बीच में मैक्सिमम बल्किंग देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं बच्चों।
A good building stone should have which of the following qualities? Uniform texture, strength, fire resistance and hardness. क्या सही आंसर है उसको बताइए।
देखो ये क्वेश्चन जो है हमारे पास, अगर ये सिर्फ बात आती कि गुड स्टोन की क्वालिटी क्या होती है तो फिर आंसर में थोड़ा चेंज आ जाता। गुड बिल्डिंग स्टोन बोल दिया थोड़ा आंसर में चेंज आ जाएगा। गुड बिल्डिंग स्टोन मतलब हमें हमारे बिल्डिंग पर्पसेस के लिए यूज करना है, तो टेक्सचर उसका अच्छा होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। स्ट्रेंथ उसमें अच्छा होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। तुमने कई बार पढ़ा होगा जब हम किचन स्लैब पे यूज करते हैं पत्थरों का तो उसमें फायर रेजिस्टेंस भी अच्छा होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और हमारे पास हार्डनेस भी अच्छी होनी चाहिए। This is the most important parameters. अगर हमारे पास ये बात आती है कि सिर्फ बिल्डिंग स्टोन की क्या अच्छी प्रॉपर्टी होती, सॉरी सिर्फ स्टोन की क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, तो जरूरी नहीं टेक्सचर उसका यूनिफॉर्म हो, उसमें ये वाला ऑप्शन गलत भी हो सकता तो भी चल जाता। हमारे पास तीन ऑप्शन हो जाता तो भी सही चल जाता। बस अगर गुड बिल्डिंग स्टोन बोला है तो चार ऑप्शन सही होना चाहिए। That is the most important part. बोला गया है upon a detailed topographic investigation, एक इंजीनियर है who wants to align a canal, उसे कैनाल अलाइन करना है, along which of the following should he align the canal। देखो भाई टोपोग्राफिक इन्वेस्टिगेशन हो गया है, उसे कैनाल को अलाइन करना है। जब भी कैनाल का अलाइनमेंट करना है हमेशा ध्यान रखते हैं कि भाई हमारे पास क्या कम से कम हो, क्रॉस ड्रेनेज वर्क कम से कम आए, खर्चा कम से कम आए, तो हम हमेशा रिज लाइन के अलोंग कैनाल को बनाने की कोशिश करेंगे। Contour canal not preferred, atmospheric pressure line कोई मतलब नहीं है, वैली लाइन कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर आंसर्स को अगर सही डायरेक्शन में सोचा तो बिल्कुल आसानी से आप इनको मार्क कर सकते हो, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते।
देखिए अगला हमारे पास क्वेश्चन है, which of the following is not the most common laboratory method for determining the coefficient of permeability of soil. Permeability को निकालने के लिए कौन सी प्रोमिनेंट लैब मेथड नहीं है? देखिए हमारे पास जो लैब मेथड होती है वो कौन-कौन सी होती है? एक तो होती है कांस्टेंट हेड, ठीक है, और एक होती है हमारे पास वेरिएबल हेड, और जिसको हम फॉलिंग हेड मेथड भी बोलते हैं, राइट। और फील्ड मेथड कौन सी होती है हमारे पास? एम्पिरिकल रिलेशन तो बहुत सारे हैं। फील्ड मेथड हमारे पास दो होती है, एक होती है पंपिंग इन और एक होती है हमारे पास pumping out test. So pumping in, pumping out is field and constant and variable. So यहां पर ये तो आंसर होगा, जो कि ये तो वेरिएबल हेड की एक और नाम है, ये भी आंसर होगा। अच्छा, कंसोलिडेशन कैसे, हमको एक ना कोई एक तो हमें सिलेक्ट करना है जो ना हो। तो अब यहां पर समझे, कॉम्पेक्शन से हम फाइंड आउट नहीं कर सकते, कंसोलिडेशन से हम कर सकते हैं। हमारे पास फॉर्मूला है टीवी बराबर CV into T upon D square, ये रिलेशन है, के भी इसमें आ जाएगा। सो कंसोलिडेशन से अगर हम कोएफिशिएंट ऑफ, आ, हमारे पास कंसोलिडेशन आ जाएगा, और कोएफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन के थ्रू हम क्या निकाल सकते हैं, परमिएबिलिटी फाइंड कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली इससे भी हमारी परमिएबिलिटी फाइंड आउट हो जाएगी। इससे हम कॉम्पैक्शन से हमारे पास कोई रिलेशन नहीं है जिससे हम परमिएबिलिटी पता कर पाए। सो सी हमारे पास यहां पर सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, if W1 is the weight of the brick at room temperature and W2 is the weight of the brick after the brick immersed in water for 24 hour, तो percentage of brick after water absorption, percentage water absorption पता करना है।
जब भी हम percentage of brick water absorption निकालते हैं हमेशा ध्यान रखिएगा विथ रिस्पेक्ट टू हम ड्राई वेट निकालते हैं, with respect to dry weight निकालते हैं। तो हमारे पास इनिशियल वेट दे रखा है ब्रिक का W1, तो वो हो गया विथ रिस्पेक्ट टू वाली कंडीशन। अब निकालना है कि हमारा जब हमने इसे 24 घंटे के लिए पानी में रखा तो ब्रिक का वेट बन गया W2, ये नया वेट कहां से आ गया, वही तो वाटर कंटेंट है। तो W2 minus W1 water content with respect to the dry weight हमारे पास निकल कर आ जाएगा हमारा मॉइस्चर कंटेंट या water content into the brick. तो second one would be the correct answer. बोला गया है which of the following components of the weir divides, इनमें से कौन सा कंपोनेंट वियर का डिवाइड करता है रिवर विड्थ को into the weir portion and under sluices pocket. तो हमारे पास एक बड़ी सी वॉल बनती है बीच में जो अपस्ट्रीम डायरेक्शन में हमारे पास जो है वो एलोंगेट होती है। कैनाल हेड रेगुलेटर कोई मतलब नहीं, divide wall will be the correct answer. Weir ancillary work कोई मतलब नहीं, वियर प्रॉपर कोई मतलब नहीं, हमारे पास वियर प्रॉपर वियर पोर्शन को ये बेसिकली इंडिकेट कर रहा है। तो कौन सी ऐसी वॉल है जो हमारे पास इन दोनों को डिवाइड करती है, वो है डिवाइड वॉल, नाम से समझ में आ रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास from the strength of material, ये आपसे कंक्रीट से है।
अगला जो अगला of the test result are expected to fall. Clear? Question हमारा किससे है? आरसीसी से ये क्वेश्चन है और इसमें पूछा है कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ की डेफिनेशन पूछा है। तो characteristic strength is defined as the strength below which not more than 5% of the test results are expected to fail और फॉल। और अगर मीन टारगेट स्ट्रेंथ के बारे में पूछेंगे तो not more than 50% of the test result are expected to fail और फॉल। तो इसमें से अभी सही आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड, फोर्थ, टू एंड फाइव। तो सही आंसर क्या होगा? फोर्थ यानी फाइव। फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तभी हम उसको एफसीके डिवाइड करेंगे। और स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए भी हमारे पास अलग-अलग वैल्यूज हैं। आईएस कोडल प्रोविजन एम टेन और एम फिफ्टीन के लिए कितना है? साढ़े तीन, बीस और पच्चीस के लिए चार और तीस से ऊपर के लिए कितना है? पांच। और उसमें भी आईएस कोड ने बोल रखा है अगर क्वालिटी कंट्रोल और डिक्रीज होगा तो फिर हम सिग्मा की वैल्यू को जो ये वैल्यूज हैं स्पेसिफाइड इसमें प्लस वन मेगापास्कल कर देंगे। क्लियर? सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
So the select the correct statement पूछा गया हमसे with respect to select the correct statement with respect to oval और एग शेप्ड सीवर। तो ओवल या एग शेप्ड सीवर के रिस्पेक्ट में करेक्ट स्टेटमेंट बोला गया है। These are easier to construct, बिल्कुल गलत, इतने में ही समझ में आ गया कि they are not easier to construct. They are suitable for varying discharge, हाँ इसीलिए तो हम प्रोवाइड करते हैं ताकि हम जो है वो हर तरह का, चाहे वो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ हमारा रेन वाटर हो या फिर हमारे पास ड्राई वेदर फ्लो, दोनों को अकोमोडेट कर सके। दे आर लेस कॉस्टली, बिल्कुल गलत, डेढ़ गुना ज्यादा कॉस्ट हो जाती है। दे आर हाईली स्टेबल, बिल्कुल भी नहीं, क्यों, शेप ही ऐसा है कि स्टेबल नहीं है। तो हमारे पास second one would be the appropriate answer, यही हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा।
देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारे पास वो है स्टील स्ट्रक्चर से। क्वेश्चन में बोला है the rolled steel I section are most commonly used as beam. इनका नाम ही हमने बीम सेक्शन रखा हुआ है, I S J B, I S L B, I S W B, I S M B. So ये जितनी भी हमारे पास बीम है इनको हम क्यों यूज करते हैं? They have greater lateral stability and have large inertia with less cross section area only, ये इसका रीजन है। अगला है they have large moment of resistance as compare to other section and have large moment of inertia with lesser cross sectional area only. अगला है they provide greater lateral stability and have large moment of resistance as compare to other section only, खाली यही इसका रीजन है। और अगला है they have greater lateral stability, larger moment of resistance, ठीक है, higher moment of inertia with lesser cross section area. देखिए ये एक ऐसा क्वेश्चन है, मैं कई बार बच्चों को बताता हूं कि जब हम, अ, एसएससी के अंदर खासकर हम ध्यान दें, जब भी हम ऑप्शंस को सिलेक्ट करें तो कई बार ऐसे ऑप्शन होते हैं जो सभी सही होते हैं, बट ऐसे केस में फिर हमें मोस्ट ऑप्टिमम पे जाना पड़ता है। अगर हम देखें तो ये भी गलत नहीं है, स्टेबिलिटी ठीक है क्योंकि सभी में लेटरल स्टेबिलिटी उन्होंने ज्यादा बोली है, इनर्शिया ज्यादा है, लेसर एरिया, ये बात भी ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, बट ज्यादा जो अगर हम देखें तो इसमें इन्होंने बहुत सारी बातें बोल दी हैं। लेटरल स्टेबिलिटी है ठीक है, लार्जर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस है ये भी ठीक है क्योंकि उनका इनर्शिया ज्यादा है और एरिया उनका कम रहता है। सो डी हमारे पास यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। अच्छा दूसरा ध्यान रखना, आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि आई सेक्शन के अंदर एक्स एक्स बहुत ज्यादा होता है और जो वाई वाई है वो बहुत कम होता है, तो लेटरल स्टेबिलिटी यहाँ पर कम होगा। बट क्या होता है, हमें हमारे अकॉर्डिंग नहीं, जो ऑप्शन है उनके अकॉर्डिंग देखना पड़ता है। सभी ऑप्शन में greater lateral, greater lateral, greater lateral बोल रखा है, तो मतलब उसको हमें मान के चलना ही पड़ेगा। तो फिर हम मोस्ट ऑप्टिमम पे अगर जाएंगे वो क्या आंसर हो जाएगा? D option. सभी बच्चे फटाफट मैं आप सभी से यहाँ पे बोलूँगा कि और भी आपके जो फ्रेंड्स हैं, जो ग्रुप्स हैं, उसमें शेयर करते जाइए। हमारे जो सेशन है उसके अंदर हम 15 नवंबर SSC JE 2022 का पेपर डिस्कस कर रहे हैं। 78 नंबर के क्वेश्चन पर हम आ चुके हैं। क्वेश्चन रेलवे इंजीनियरिंग से, the stage of the plate laying in the track construction include.
जब बात चल रही है plate laying in track construction, track हम बेसिकली उसे कहते हैं जिस पर कि हमारे पास ट्रेन का मूवमेंट हो रहा है। ट्रैक हम उसे कहते हैं जिस पर हमारे पास ट्रेन का मूवमेंट हो रहा है। तो पहले हमारे पास हमारा फॉर्मेशन लेवल है, मतलब सबग्रेड है, फिर उसके ऊपर हमारे पास हम सब बेस लेकर आ रहे हैं, फिर उसके ऊपर हम बलास्ट बिछाते हैं। ये तो प्रिपरेशन हो गया, इसके ऊपर ट्रैक बिछाया जाता है। तो इसके ऊपर हमारे पास हमारे स्लीपर्स हो गए, स्लीपर्स के ऊपर हमारे पास रेल्स हो गए, इन दोनों की जो प्लेसिंग है वही हमारे लिए हमारा ट्रैक कंस्ट्रक्शन या ट्रैक लेइंग कहलाता है। बलास्ट को इसमें नहीं इंक्लूड किया जाता, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो second one is the correct option. Fish plate को हम प्लेट लेइंग में लेके नहीं आते, क्यों? क्योंकि ये तो सिर्फ प्लेट को कनेक्ट करने में काम आती है। लेइंग का मतलब हमारे पास स्लीपर लगाना, स्लीपर्स के ऊपर रेल्स को बिछाना।
अगला जो हमारे पास क्वेश्चन है, rectangular suppressed weir is a device used to measure stream flow in an open channel. For a rectangular suppressed weir following free, the discharge is related to the head H over the weir is. देखिए यहाँ पर हमारे पास जो रेक्टेंगुलर वियर है उसका फॉर्मूला क्या है? Two by three C D L under root two G H की पावर थ्री बाई टू। और हमारे पास जो ट्रायंगुलर वाली है उसका फॉर्मूला क्या है? Eight by fifteen C D, L की जगह वहाँ पे क्या आ जाता है? Tan theta by two, half of the vertex angle into root two G into H की power five by two. Clear? So अब अगर हम इसको यहाँ पर देखें तो इन्होंने रेक्टेंगल के लिए पूछा है, कौन सा ऑप्शन करेक्ट आपको लग रहा है? Two by three C D L under root two G H की पावर थ्री बाई टू। यहाँ पर एल मेंशन नहीं है तो ये क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन के अंदर ही मिसप्रिंट है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे टू बाई थ्री है, सी डी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, बट ये एच की पावर गलत है, यहाँ पर एच की पावर सही है, तो ये हम इसके साथ जाएँगे। Third is the correct answer. मतलब हम ये मान सकते हैं कि डिस्चार्ज, ये क्योंकि इन्होंने एल नहीं दिया तो हम ये मान सकते हैं डिस्चार्ज पर मीटर लेंथ या पर मीटर विड्थ पूछ रहे हो, इसलिए एल उसमें नहीं है। यहाँ पर एल मेंशन्ड है बट यहाँ एच की पावर गलत है, तो हमें फिर मोस्ट ऑप्टिमम पे जाना पड़ेगा जो हमारा सी आंसर होगा। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Which of the following is not a method of noise abatement and control?
हमें नॉइस अगर कंट्रोल करना है तो नॉइस कंट्रोल कैसे कर सकते हैं? अगर ये पहचान लिया तो ये पहचान लेंगे कि कैसे कंट्रोल नहीं किया जा सक-, किया जा सकता। Proper maintenance of vehicle, vehicle से तो होता है हमारे पास, व्हीकल से होता है, बिल्कुल होता है। व्हीकल तो प्रॉपरली मैनेज नहीं है तो बहुत आवाज करेंगे, और हमने देखा भी है। Enforcement of legal laws and ordinances, भाई हम ये करते ही हैं, अलग-अलग एरियाज को अलग-अलग हमने डिवाइड कर रखा है, वहां पर उनकी लिमिट्स बना रखी कि भाई इतने टाइम पे इतनी ही नॉइस क्रिएट की जा सकती है, इससे ज्यादा नहीं जाया सकता, तो उससे हमने कंट्रोल कर लिया। Plantation of thick and high vegetation along the road side and rails, तो हमारे पास अगर हमने प्लांटेशन थिक किया है तो जब भी कोई नॉइज जनरेट होगा उसके लिए ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो जाएगा, नॉइज वहीं पर सप्रेस हो जाती है। तो ये तीनों मेथड तो है जिनसे कर सकते हैं। Haphazard planning of city, haphazard planning of city से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो एक हमारे पास बहुत बड़ा इंपैक्ट बन जाता है, उससे ये नॉइज जनरेट, जो नॉइज है वो कंट्रोल नहीं की जा सकती। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? Second one, haphazard planning of the city से हम कंट्रोल नहीं कर सकते। Due to which of the following reasons is reinforcement installed during the construction of concrete pipelines? जब कंक्रीट के पाइपलाइंस बनाते हैं तो कंक्रीट पाइपलाइंस बहुत अच्छी स्ट्रेंथ देने का काम करते हैं, लेकिन वो स्ट्रेंथ मतलब जब हम बात करते हैं तो फिर हमें कंपेयर करना है कास्ट आयरन पाइप से और हमें कंपेयर करना है स्टील पाइप से। स्टील पाइप के अंदर हमारे पास सिचुएशन आ जाएगी कि हम इंटरनल प्रेशर अच्छा खासा झेल सकते हैं, कास्ट आयरन पाइप में एक्सटर्नल लोड अच्छा खासा झेल सकते हैं। इन दोनों का ही बेनिफिट कंक्रीट पाइप में डालना था, तो कंक्रीटिंग तो की हमने, साथ में रेनफोर्समेंट डाल दिया, so that it is able to withstand inside and outside pressure both, दोनों को ही अच्छे खासे से झेल सकता है। एफ्लोरेसेंस से प्रिवेंट करे कोई मतलब नहीं, बिल्कुल ही बकवास ऑप्शन है। फॉर वाटर सीपेज प्रिवेंशन कोई मतलब नहीं, ये हमारे पास वैसे भी कंक्रीट, चाहे वो आप रेनफोर्समेंट लगा दो या नहीं लगाओ, कंक्रीट तो वैसे भी क्रैक कर सकता है, तो सीपेज तो हो ही सकता है। To prevent concrete cracks reinforcement लगा देने से कंक्रीट के प्रिवेंट थोड़ी हो जाएगा। ऐसे केस में हमारे पास सारे ऑप्शन गलत है। The first one is the most appropriate answer. बोला गया है which of the following bog compound in OPC responsible for progressive strength. बहुत ही आसान आसान सा सवाल। जब प्रोग्रेसिव स्ट्रेंथ की बात आती है तो हम सी टू एस की बात करते हैं, जब हमें अर्ली स्ट्रेंथ की बात आती है तो हम ट्राई कैल्शियम सिलिकेट की बात करते हैं। हमारे पास by slow hardening and releasing less heat of hydration, वो हमारा डाई कैल्शियम सिलिकेट हो जाएगा। तो हमारे पास ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ये हमारे लिए हो जाएगा for rapid, for rapid strength के लिए या अर्ली स्ट्रेंथ के लिए हमारे पास ट्राई कैल्शियम सिलिकेट हमारा आंसर हो जाएगा।
The objective of lime soda softening process is, तो लाइम सोडा सॉफ्टनिंग प्रोसेस हमारे पास उसका ऑब्जेक्टिव क्या हो जाता है? जब भी हमने लाइम सोडा प्रोसेस को पढ़ा तो हमारा पर्पस ही होता है कि हम हमारी हार्डनेस रिमूव तो कर रहे हैं, लेकिन हार्डनेस रिमूव पूरी तरह से हो नहीं पाती है। हमारे पास टू कार्बोनाइज वाटर नहीं, हम तो लाइम सोडा प्रोसेस करने के बाद कार्बोनेशन कराते हैं, तो कार्बोनाइज कराने के लिए नहीं करा रहे हैं, समझ रहे हो, ये गलत हो जाएगा। टू एनहेंस बायोकेमिकल रिएक्शंस, कोई मतलब ही नहीं है। To remove hardness by forming an insoluble precipitate, बिल्कुल सही बात है, इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बनेगा तो नीचे बैठ जाएगा, पानी में से रिमूव हो जाएगा। हम बेसिकली उसी को हमारे लिए लाइम सोडा प्रोसेस के पर्पस की बात करते हैं। हमारे पास यहां पर to add taste to water, ये बिल्कुल भी टेस्ट ऐड नहीं करता वाटर के अंदर, हमारे पास लाइम सोडा प्रोसेस का ये पर्पस होता ही नहीं है। If you talk about in traversing by included angle method, which of the following is correct? तो जब अभी हम ट्रेवर्सिंग कर रहे हैं इंक्लूडेड एंगल मेथड से, तो इनमें से क्या करेक्ट है पहले उसका फंडा समझते हैं। इंक्लूडेड एंगल का मतलब ये होता है कि हमारे पास किसी भी दो लाइन के बीच में एंगल बनना। तो हमारे पास जब भी ट्रेवर्स चलता है तो ट्रेवर्स में हमेशा हमारे पास क्या होता है, लाइंस के मेजरमेंट होते हैं, और जब भी कोई जंक्शन बनता है वहां पर इंक्लूडेड एंगल बनेगा। हमेशा ध्यान ये रखा जाता है कि हमारा जो एंगल बने उसे हम क्लॉकवाइज मेजर करें, और जब भी क्लॉकवाइज मेजर करेंगे हमेशा प्रीवियस लाइन से कहां चलेंगे, प्रीवियस लाइन से नेक्स्ट लाइन चलेंगे, तो क्लॉकवाइज जाने पर जो एंगल बनेगा उसी को इंक्लूडेड एंगल बोलेंगे। हमारे पास यहां पर अगर सिचुएशन बन रही है कि ये हमारा ट्रेवर्स है और अगर ट्रेवर्स इस डायरेक्शन में चला है, कैसे चला है, ट्रेवर्स अगर हमारे पास क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चला है, मतलब प्रीवियस लाइन ये, नेक्स्ट लाइन ये, प्रीवियस लाइन ये, नेक्स्ट लाइन ये, तो हमेशा हमारा सर्कुलर मतलब हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करते चले जाना है। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करते जाएंगे तो यहां पर जो मेरे इंक्लूडेड एंगल बन रहे हैं वो कौन से बन रहे हैं, they are the exterior included angle. अगर मान लो आपका ट्रेवर्स उल्टी डायरेक्शन में होता, मतलब if the traverse have would have would in in the anti clockwise direction, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जरा देखकर बताओ, ये बनी प्रीवियस लाइन, ये बनी नेक्स्ट लाइन, ये बनी प्रीवियस लाइन, ये बनी नेक्स्ट लाइन। ऐसे में हमारे पास यहां पर सिचुएशन बन रही है कि मुझे चलना तो कैसे है, क्लॉकवाइज ही चलना है। तो अब मेरे पास जो इंक्लूडेड एंगल बनेंगे वो कौन से बनेंगे, this would be the my included angles. तो ये मेरे इंक्लूडेड एंगल है। जब भी मेरे पास if the direction of progress is counter clockwise, ये रहा counter clockwise, the included angles measured clockwise are interior angles, बिल्कुल सही है।
हमारे पास ऐसा ही ऑप्शन जरा फोर्थ में देखते हैं। If the direction of progress is clockwise, अगर प्रोग्रेस का डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, then included angles measured clockwise are the exterior angle. बिल्कुल सही बात है, एक्सटीरियर एंगल बन रहे हैं। तो first and fourth are correct, first option would be the correct answer, यही हमारे पास सही बनेगा। The another method, the another question that we have is, Jayashree Akanksha, आपको नहीं लगता कि आपने गलत आंसर दे दिया है? बिल्कुल उल्टा आंसर दे दिया बेटा आपने। The method that measures changes in the price of inputs to the construction process by monitoring separately the cost of each factor is called. हर एक अलग-अलग फैक्टर को अलग-अलग हम मॉनिटर करते हैं तो बेसिकली उसे इनपुट इंडाइसेस कहा जाता है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस थोड़े से इंजीनियरिंग इकोनॉमिक्स से रिलेट करते हैं, जो कि बहुत ज्यादा हमारे पास डायरेक्टली रिलेटेड क्वेश्चंस है, डायरेक्ट डेफिनेशंस के फॉर्म में चीजें पूछी गई हैं, तो एज इट इज पता होनी चाहिए। The another question that we have, the maximum bulking of sand occurs at a water content between. तो अभी हर्षी सर ने डिस्कस किया ये 4 से 5% के बीच में हमारे पास वाटर कंटेंट पर लगभग लगभग 30 से 40, मतलब 35 से 40 के बीच में हमें बल्किंग ऑफ सैंड देखने को मिल जाती है, that is nearly about 38% के बराबर। तो हमारे पास यहां पर the answer is going to be fourth one. पूछा गया है which of the following formula is used for calculation of earthwork volume and is also known as the average end area. देखो हमारे पास जो मोस्ट वाइडली यूज होने वाले दो मेथड्स हैं हमारे पास, एक होता है प्रिज्मोइडल फॉर्मूला, एक होता है ट्रेपेजोइडल फॉर्मूला। ठीक है, हमारे पास प्रिज्मोइडल फॉर्मूले के अंदर अगर हमारे एंड एरियाज में, अगर हमारे एंड एरियाज में बहुत हाई डिफरेंस होता है, अगर बहुत हाई डिफरेंस होता है तो उस केस में हमारे आंसर बिल्कुल भी सही या एग्जैक्ट नहीं आ पाते। लेकिन ट्रेपेजोइडल फॉर्मूला के अंदर हमारे पास हमारे एंड एरियाज बहुत क्लोज होते हैं, अगर उन एरियाज में बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं आता, बहुत ज्यादा क्लोज होते हैं, बहुत ज्यादा क्लोज, क्लोज का मतलब ये हो गया कि हमारे पास अन, ज्यादा इक-, मतलब इक्वल हो, हमारे पास एंड एरियाज इक्वल हो, तो उस केस में ट्रेपेजोइडल मेथड हमारे पास ज्यादा बेहतर आंसर देती है। प्राइमरी हमारे पास प्राइमरी कह दूं या प्रिलिमिनरी कह दूं, प्रिलिमिनरी एस्टिमेट के लिए ट्रेपेजोइडल फॉर्मूला ज्यादा सही होता है, प्रिज्मोइडल हमारे पास डिटेल्ड के लिए ज्यादा सही होता है। और हमारे पास हम ट्रेपेजोइडल फॉर्मूले को ही हमारे लिए क्या कहते हैं, एंड एरिया मेथड कहते हैं, क्योंकि हमारे पास जो एंड एरियाज होते हैं इसमें वो ऑलमोस्ट इक्वल होते हैं, इसीलिए इसे एंड एरिया मेथड भी कहा जाता है, इसीलिए इसे एंड एरिया मेथड भी कहा जाता है। तो हमारे पास the answer would be fourth one would be the correct answer.
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास जो है वो एस्टिमेशन कॉस्टिंग क्यूएससी से है और क्वेश्चन पूछा है the carpet area which include the inner wall and the balcony of the structure at floor is called built up area, horizontal circulation area, veranda और प्लिंथ एरिया। तो इनर वॉल्स, बालकनी, ये सारी चीजें हमें बोली है एट फ्लोर एरिया, तो इसको हम क्या बोलेंगे यहाँ पर, इसका सही आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लिंथ एरिया। ठीक, प्लिंथ एरिया का ही बेसिकली एक और नाम बिल्टअप एरिया होता है, बट जो मेन वर्ड हम यूज करते हैं वो हम क्या यूज करते हैं, वो हम प्लिंथ एरिया यूज करते हैं। प्लिंथ एरिया को हम बिल्टअप एरिया भी बोलते हैं। ठीक है, कमांड मतलब इसमें एक तो हमारे पास प्लिंथ हो गया, बिल्टअप हो गया, और भी अदर अदर कंडीशंस हैं, बट यहां पर बोला इनर वॉल्स एंड बालकनी, तो सारी चीजें कवर हो रही हैं, इसलिए हम यहां पर क्या आंसर देंगे इसका, fourth plinth area. Next question पे चलते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, that is in the designing of a cantilever beam main steel reinforcement is provided along. Main steel reinforcement हम कहां प्रोवाइड करेंगे, कैंटिलीवर बीम के अंदर। तो अगर यहां पर टॉप बॉटम पूछा जाता तो शायद कंफ्यूजन हो सकता था। कंडीशन ऐसी है, टेंशन में देते हैं, कंप्रेशन में देते हैं, सेंट्रल में देते हैं, साइड में देते हैं। क्या आंसर होगा इसका? गीताराम, प्रशांत, मिस्टर प्रफुल्ल, यचिका, आकांक्षा, अमित, जल्दी फटाफट, जयश्री, क्या आंसर होगा इसका? देखो आरसीसी के अंदर हमने पढ़ा है जब भी हम रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं, कैंटिलीवर बीम है, ये इसका फिक्स्ड एंड है, ऐसा लोड लग रहा है, ये ऐसे बैंड होगी इस प्रकार से, यहां पर ये वाला इसमें टेंशन होगा, उधर कंप्रेशन आएगा। और हमेशा यहाँ पे रेनफोर्समेंट हम आरसीसी में कहां पे प्रोवाइड करते हैं, टेंशन साइड प्रोवाइड करते हैं in basic singly reinforced structure. So answer क्या होगा इसका, टेंशन। एकदम सिंपल क्वेश्चन है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला है the sprinkler irrigation method for water distribution is most suitable for from the irrigation portion.
जब भी स्प्रिंकलर की बात आएगी, स्प्रिंकलर का मतलब हम ये बात कहेंगे कि हम एक नेचुरल रेनफॉल क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं? क्योंकि या तो लैंड हमारा ज्यादा परमेबल हो सकता है तो बहुत सारा पानी दे दिया तो सारा पानी अंदर चूस लेगा। अगर लैंड बहुत कम परमेबल हुआ तो तुमने बहुत ज्यादा पानी दे दिया तो पूरा पानी बह के आगे चला जाएगा, पानी जमीन के अंदर जाएगा ही नहीं। हमारे पास अगर लैंड की टोपोग्राफी कंप्लीटली इरेगुलर है तो तुम किसी मेथड से पानी दो, पूरे लैंड को पानी बेहतर तरीके से मिल ही नहीं पाएगा। उस केस में भी हम बेसिकली हमारा स्प्रिंकलर इरिगेशन का यूज करते हैं। तो when the land topography is irregular हम जरूर इसका यूज करते हैं। टोपोग्राफी रेगुलर होती है तो इसका मतलब ही नहीं निकलता क्योंकि इसमें खर्चा थोड़ा ज्यादा होता है। When the water table is very low, very low के केस में जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वेरी लो का मतलब ये कि हमारे पास ऑलरेडी पानी बहुत नीचे है। हम स्प्रिंकलर का यूज तब करते हैं जब हमारे पास बहुत ज्यादा हाई वाटर टेबल होता है तो तुमने ज्यादा पानी दिया तो पानी इतना ऊपर आ जाए कि वाटर लॉगिंग क्रिएट कर दे, हम इसलिए इसका भी इस्तेमाल, इसलिए इसको भी हम रूल आउट कर देते हैं। For crops with deep roots, जिनकी रूट डीप जा रही है उसमें फिर ज्यादा नीचे तक पानी ले जाना पड़ेगा जो स्प्रिंकलर से नहीं ले जा सकते, तो उस केस में हमारे पास, हमारे लिए the first would be the correct option.
Next question जो है हमारे पास ये सॉइल मैकेनिक्स से है। क्वेश्चन नंबर 91 में क्वेश्चन में हमें यह पूछा हुआ है बच्चों कि किस कंडीशन में इस सैचुरेटेड थिक लेयर में loose fine sandy soil deposits के अंदर वाइब्रेशन आने से या pressure of the flowing water आने से उसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है। तो ऑप्शन है unstable, collapse, quicksand and failure condition. तो अगर हम डिस्टर्बेंस की बात करें तो डिस्टर्बेंस हम लूज सैंड डिपॉजिट में दो प्रकार के होते हैं। एक कंडीशन होती है बच्चों यहाँ पे लिक्विफैक्शन, क्लियर, और एक कंडीशन यहाँ पर होती है क्विक सैंड कंडीशन। तो अब लिक्विफैक्शन तो ऑप्शन में नहीं है, लिक्विफैक्शन मेनली होती है वाइब्रेशंस के कारण, और जो क्विक सैंड कंडीशन होती है ये होती है हमारा pressure, upward flow of the water. तो अब यहाँ पर ऑप्शन में सिर्फ क्विक सैंड है, इसलिए हम सही आंसर हमारा क्या हुआ, quick sand condition. Next question पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, According to the assumption made in the limit state method of the design of compression member, the maximum compressive strength in concrete under axial compression. मैंने कई बार बताया ऐसा जो क्वेश्चन है दो फॉर्म के आते हैं। अगर मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेस पूछें और फ्लेक्सर में पूछते हैं तो हम यहां पर आंसर क्या देते हैं बच्चों, 0.0035। इन्होंने क्वेश्चन में यहां पर क्या पूछा है, एक्सियल कंप्रेशन के अंदर, तो 0.002, 0035, 001 एंड 0.45। तो सही आंसर क्या होगा इसका, 0.002। क्लियर? प्रीवियस एक बार रिपीट कर दीजिए, प्रीवियस वाला। अच्छा, प्रीवियस वाला मतलब कि जब भी इन्होंने क्वेश्चन में क्या बोला, किस कंडीशन के अंदर सॉइल में डिस्टरबेंस क्रिएट हो जाते हैं, वो डिस्टर्ब हो जाती है वाइब्रेशन के कारण या फ्लोइंग वाटर के कारण, pressure of the flowing water यानी सीपेज के कारण। तो दो कंडीशन, दो डिस्टर्बेंस हमने ऑब्जर्व किए हैं। वाइब्रेशन के कारण लिक्विफेक्शन बोलते हैं और अपवर्ड फ्लो ऑफ वाटर के कारण हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, quick sand condition. Liquefaction option में नहीं, इसलिए हम क्या ठीक करेंगे, क्विक सैंड के लिए ऑप्शन में जाएंगे, क्योंकि वाटर भी उन्होंने मेंशन कर रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, identify the correct expressions with to the depth of the beam in RC structure, reinforced concrete structure. D दे रखा है overall depth, D effective depth है और डी डैश है इफेक्टिव कवर है। तो क्या रिलेशन होगा इसके अकॉर्डिंग बताइए। आकांक्षा, यचिका, मिस्टर प्रफुल्ल, गीताराम, सूरज, स्पीड फटाफट।
तो ऑब्वियस सी बात है जो ओवरऑल डेप्थ है वो डी हो जाएगा, इफेक्टिव डेप्थ डी है और कवर के लिए सिंबल दिया है डी डैश। तो हमारे पास क्या होगा, ओवरऑल डेप्थ बराबर effective depth plus cover, right. So what is the correct answer? Correct answer will be A. A is the correct answer. Clear है? वेरी गुड यचिका, सूरज, गीताराम, आकांक्षा, गुड। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in structural steel construction the distance between center of the fastener shall not be less than the x times the nominal diameter of the fastener where x is. Fasteners मतलब रिवेट बोल्ट, तो रिवेट बोल्ट के सेंटर से जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस को हम जनरली क्या बोलते हैं बच्चों, पिच या गेज। तो मिनिमम पिच और गेज के लिए हमारे पास क्या कंडीशन है, कितना टाइम से नॉमिनल डायमीटर, एक तो हो जाए एज और एंड डिस्टेंस, इसका ये मिनिमम कितना होता है, should not be less than 1.5 times the what whole dia. यहां पर क्या आता है, 2.5 टाइम्स दी नॉमिनल डाया। सो करेक्ट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा, फोर्थ, 2.5। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला हमारे पास क्वेश्चन है, ये इमेज शायद प्रॉपर आपको वहां दिख रही होगी, ये हमने डिस्कस कर लिया है। अगले इस पर आते हैं। So a water supply pipe with a diameter of 0.5 meter conveys 0.8 cubic of water from a source where the lowest water level is at RL 92 meter. मतलब lowest water level का जो RL हमें दे रखा है वो कितना दे रखा है, 92 मीटर दे रखा है। अगला है to a reservoir level where it is delivered at RL 108। So ये हमारे पास अनदर वाटर लेवल है बी पॉइंट और इसका RL हमें दे रखा है बच्चों 108 मीटर। ये ए पॉइंट है। क्वेश्चन में आगे क्या बोलता है, distance between the source and the supply is 500 metre. इनके बीच की जो डिस्टेंस है सोर्स एंड सप्लाई यानी जो लेंथ है वो होगी 500 मीटर। आगे बोल रहा है फ्रिक्शन फैक्टर हमें क्या लेना है यहाँ पर, फ्रिक्शन फैक्टर यानी कैपिटल एफ जो होता है वो है 0.003। फ्रिक्शन फैक्टर का सिंबल है कैपिटल एफ 0.003। आगे बोल रहा है calculate the static head required to calculate the capacity of the pump. Question pump से यानी टर्बो मशीनरी से क्वेश्चन है। स्टैटिक हेड यहां पर उन्होंने बोला कितना हमें हेड की रिक्वायरमेंट होगी। तो इन्होंने जो अदर इंफॉर्मेशन दी है इससे सिर्फ ये कंफ्यूज करना चाह रहे हैं। डायरेक्टली सिंपल सी बात है कि हमें कितने हेड की रिक्वायरमेंट होगी, हमें सप्लाई यहां पे करना है, सोर्स हमारा यहां पर है, सप्लाई पॉइंट हमारा यहां है, सोर्स हमारा यहां पर है, इसका आर एल 92 है, इसका आर एल 108 है। हमें यहां से यहां तक कितने हेड की रिक्वायरमेंट होगी, तो जो इनका डिफरेंस होगा आर एल का, आर एल का डिफरेंस मतलब बच्चों कितना हो जाएगा, 108 में से हम कितना माइनस कर देंगे, 92 माइनस कर देंगे, 8 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 16। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों इसका 16 मीटर।
जो आरएल का डिफरेंस होगा, जो रिड्यूस लेवल का डिफरेंस होगा, वही हमारे पास यहाँ पर इसका स्टेटिक हेड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एज पर आईएसआईआरसी रेलवे का क्वेश्चन है।
क्वेश्चन मतलब रेलवे हाईवे से as per IRC which of the following is not recommended characteristics of the road shoulder. तो रोड के साइड में जो हम एक्स्ट्रा स्पेस रख के चलते हैं उसकी इनमें से कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, ये पूछा गया है। हमें ये पता है its surface must be rough as compare to the adjacent road. ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि इसे रेगुलर यूज में ना करे लोग इसलिए, वरना अगर सेम क्वालिटी का बना जाए तो रेगुलरली यूज करेंगे लोग इसको, इसलिए हमारे पास ये सही है। Its minimum width should be 4.6 metre, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, मिनिमम विड्थ ये है ही नहीं हमारे पास। 2.5 मीटर विल बी सफिशिएंट, हम एक गाड़ी को वहाँ खड़ा कर सके इतना उसकी विड्थ होनी चाहिए, 2.5 मीटर इज सफिशिएंट, तो ये तो गलत हो गया। It must be able to support a truck load in wet weather. भाई हम जब इसको इमरजेंसी लेन के लिए तरह यूज करना चाह रहे हैं या कोई गाड़ी के कॉलेप्स कर लेने पर गाड़ी को वहाँ साइड में पार्क कर सकें तो गाड़ी का लोड लेने की क्षमता उसमें होनी चाहिए, मतलब वेट वेदर कंडीशन में ट्रक का लोड ये सपोर्ट कर सके, ये ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। Its colour must be different from that of the road, ये होना चाहिए, कारण उसका ये, वरना लोग इसको जो है वो रेगुलरली यूज ना करें, ये बेसिकली इसका पर्पस है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? Its minimum width should be 4.6, ये गलत आंसर हो जाएगा। Select the incorrect statement regarding biomedical waste segregated into the red color, red color dustbin as per Indian rules 1998. तो जब भी हम इंडियन रूल्स की बात कर रहे हैं 1998 वाले जो बनाए गए, जिसके अंदर जितने भी हॉस्पिटल या मेडिकल वेस्ट को जब डिस्पोज करते हैं तो डस्टबिन की कलर कोडिंग की जाती है, जिनमें से हमारे पास येलो, जो येलो कलर डस्टबिन होता है, जो येलो कलर डस्टबिन होता है, इसके अंदर बेसिकली एनिमल या फिर ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट होता है। जितने भी ह्यूमन ऑर्गन्स जब निकाले जाते हैं बॉडी में से या कोई भी ऐसी चीज होती है तो उसको बेसिकली या तो हम बरी करते हैं या फिर उसे हम कंप्लीटली जला देते हैं इंसिनरेटर के अंदर। तो हमारे पास यहाँ पर पूछा गया है रेड कलर डस्टबिन के अंदर जितने भी रेड कलर के डस्टबिन होते हैं हमारे पास, इनके अंदर हम वो वेस्ट रखते हैं जिसको हमें फर्दर फिर वापस से इंसिनरेट करने की जरूरत पड़ती है, just like the chemical solid waste, incinerate करके या डिसइंफेक्ट करके, या फिर हम हो सकता है कि इसको हम जो है वो, आ, माइक्रोवेव के थ्रू इसे हम खत्म कर सके। तो हमारे पास दिस में contain the chemical solid waste, बिल्कुल सही है हमारे पास डी आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, आईएस कोड 456 यानी आरसीसी क्वेश्चन है। इन्होंने पूछा हुआ है डबली रेनफोर्स बीम की डिजाइनिंग के लिए कंप्रेशन रेनफोर्समेंट का एरिया यानी एएससी हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्या उसके लिए फॉर्मूला है। क्वेश्चन में दे रखा है M U ultimate flexural strength है, M U limb singly reinforce balance section का स्ट्रेंथ है, एफएससी दे रखा है, स्टील में स्ट्रेस, डी डैश दे रखा है यहाँ पे कवर, और ये दे रखा है। तो हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है, जो रिमेनिंग बेंडिंग मोमेंट है कंप्रेशन रेनफोर्समेंट के लिए वो हम किससे इक्वेट करते हैं, वो हम इक्वेट करते हैं स्ट्रेंथ ऑफ द सेक्शन यानी C two into L two, अगर आपको फॉर्मूला पता हो। और रिमेनिंग बेंडिंग मोमेंट होता है M U minus M U limb is equal to, यहां पर इसकी वैल्यू होती है F S C into A S C into ये होता है डी माइनस डी डैश। यानी हमसे क्या पूछा, ए सी पूछा है, तो हम बोलेंगे M U minus M U limb divided by ये टर्म हमारे पास कितनी आ जाएगी, F S C into D minus D dash. अच्छा, इसमें यहां पर जो F S C minus zero point four five F C के भी आता है, बट कैलकुलेशन पर्पस के लिए उस टर्म को हम नेगलेक्ट भी कर सकते हैं। तो यहां पर जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा हमारे पास, A option is the correct, M U minus M U limb upon F S C into D minus D dash. Clear है सभी को? चलिए, तो हमारा 98 क्वेश्चन यहां पर हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारे पास इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी से। तो engineering hydrology does not deal with, इनमें से ऐसा कौन सा सेगमेंट है जिसमें इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी डील नहीं करता? तो अगर सब्जेक्ट का मतलब ही समझ में आता हो हमें इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी, हम हमारे अर्थ सरफेस पर into the atmosphere, on the earth surface, under the earth surface, यहां पर वाटर का एग्जिस्टेंस, वाटर का मूवमेंट कैसा हो रहा है, हम बेसिकली उसी चीज पर काम करते हैं, उसी पर स्टडी करते हैं, तो वो इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी में आता है। एस्टिमेट ऑफ वाटर डिमांड, ये तो पब्लिक यूज है, तो इस पर तो कोई मतलब ही नहीं निकलता। स्टडी ऑफ हाइड्रोलॉजिकल प्रोसेसेस, पानी कहां से कहां जा रहा है, मॉइस्चर कहां से कहां ट्रेवल कर रहा है, तो वो हम जरूर करते हैं यहां पर। एस्टिमेशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज, अभी मैंने बताया सब्जेक्ट का मतलब ही है। Study of problem such as dams and drought, मतलब कहीं पर पानी कमी हो रही है, कहीं पे पानी ज्यादा हो रहा है, तो वो सारी सिचुएशंस बेसिकली हम स्टडी करते हैं इनटू द इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी। तो not deal with engineering hydrology पहला ऑप्शन हमारे पास सही हो जाएगा। The last question that we have, the last for the today session, signs having red border. तो हमारे पास साइंस हैविंग रेड बॉर्डर, हमारे पास वो जितने भी हमारे साइन बोर्ड्स होते हैं वो हमारे पास either they are basically the triangular shaped और द सर्कुलर शेप्ड। हमारे पास ये दोनों ही हमारे ऐसे ही हमारे साइन बोर्ड्स होते हैं। ये साइन बोर्ड्स हमारे पास बेसिकली आप इनको मैंडेटरी कह सकते हो या फिर आप इन्हें प्रोहिबिटरी कह सकते हो, मतलब मैंडेटरी भी यही होते हैं हमारे पास, प्रोहिबिटरी भी ये होते हैं हमारे पास। तो दोनों ही तरह के साइन हमारे पास ये वाले कहला रहे हैं, जो कि रेड बॉर्डर वाले होते हैं, व्हाइट इनका जो है वो बैकग्राउंड रहेगा और शेप जो है इनका वो सर्कुलर रहेगा। अगर हम बात करते हैं कि और कौन से होते हैं हमारे पास, तो जितने भी वार्निंग साइंस होते हैं, जिसे बेसिकली कॉशनरी साइन भी कहा जाता है, वो हमारे पास बेसिकली ट्रायंगुलर शेप्ड रहेंगे, बॉर्डर रेड रहेगी, व्हाइट बैकग्राउंड रहेगा। तो हमारे पास वार्निंग साइन भी, प्रोहिबिटरी, मैंडेटरी भी, उसका बहुत आंसर क्या हो सकता है? Second one would be the most appropriate answer.
चलिए, तो ये हो गए हमारे 100 क्वेश्चन। अब हम चलते हैं 101 क्वेश्चन पे। पर 101 क्वेश्चन तो होगा नहीं, टेक्निकल में 100 ही क्वेश्चन होते हैं। अब दो बात याद रखना, दो बात समझना। I hope कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा, है ना, और आपका रिवीजन भी हुआ होगा। बहुत सारे बच्चों के कुछ सब्जेक्ट्स यहाँ पर नहीं हुए होंगे, फिर भी उन्हें एक आइडिया लगा होगा कि कैसा पेपर आता है, और जिन्होंने पढ़ लिया है उनको एक कॉन्फिडेंस में लगा कि पेपर पैटर्न आपको समझ में आया, बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बहुत सिंपल सिंपल चीजें पूछी हुई हैं, राइट। तो अब यहाँ पर दो बात आपको ये समझनी है। सबसे पहले तो अगर इस पूरे 100 क्वेश्चन में कुछ भी अगर आपको डाउट हो किसी क्वेश्चंस के अंदर और आप इस वीडियो को देख रहे हैं अभी या बाद में, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर उस डाउट को रेज कर सकते हैं। सेकेंड थिंग, इस सेशन को आप शेयर करें जितना हो सके, क्योंकि हम ऐसे और सेशंस कंटिन्यू करने वाले हैं। हम नेक्स्ट संडे ऐसे हर संडे को या सैटरडे को, सैटरडे संडे हमने सर पूरा marathon सेशन के लिए रखा हुआ है। और जैसे ये SSC je का अभी हमने 15 नवंबर का मॉर्निंग शिफ्ट लिया है, तो नेक्स्ट जो हमारा वीकेंड होगा वहां पर हम वापस से वीकेंड के दिन मिलेंगे और उसमें हम डिस्कस करेंगे आफ्टरनून शिफ्ट वाला यानी सेकंड शिफ्ट का पेपर। क्लियर? तो हर सैटरडे संडे इसी तरह से जैसे ही SSC je हमारा कंप्लीट होगा then हम आरआरबी जेई पे शिफ्ट हो जाएंगे। क्लियर है? सो सेशंस को सिर्फ यहां पर जो भी हमारी टीम है, कंटेंट टीम है जो वर्क कर रही है आप लोगों के लिए, आपको सिर्फ उस चीज के अप्रिसिएशन के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को शेयर करना है अपने फ्रेंड्स में। Rest is up to you. I hope कि आपने सेशन को एंजॉय करा हो और बाकी ठीक, तो बाकी विजय सर कुछ आपको बोलेंगे, बाकी फिर हम चलते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर।
काफी कुछ सीखा भी हो। मैं आपसे इतना ही बोलूंगा, आप लोग इन सेशन से मतलब ये उम्मीद रखिएगा कि हमारा पर्पस रहेगा हम आपको एक सही डायरेक्शन में गाइड कर सकें। आपका पर्पस होना चाहिए कि आप हर बार जितने भी सेशंस हो उन सेशंस में ये मत सोच के बैठे हैं कि हमसे सारे क्वेश्चन बन जाए या हमसे कुछ भी नहीं बन रहा है, कोई मतलब नहीं उससे। It is just for the learning purpose. आप कम से कम ये दो घंटे आप कम से कम लगातार बैठकर सोच पाए हो कि हाँ क्वेश्चन आया है सामने और मुझे सोचना है। आपको एक एबिलिटी डेवलप करना है कि हाँ दो तीन घंटे लगातार हम किसी स्क्रीन के सामने बैठकर हम पेपर को अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, क्वेश्चंस देख पा रहे हैं, क्वेश्चंस के लिए सोच पा रहे हैं। यही एक्चुअली में आपकी हैबिट जनरेट करेगा कि आप आगे चल के अपने किसी भी एग्जाम में जब आप लगातार दो तीन घंटे तक किसी स्क्रीन के सामने बैठकर कंटिन्यू सोचते रहेंगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका पेपर कब खत्म हो गया है। तो ये बेसिकली आपकी बहुत सारी एबिलिटीज को डेवलप करने के लिए भी है। So that's all for today. तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। आप लोगों में से कोई भी ऐसा इंसान हो जिसने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो डू सब्सक्राइब इट, क्योंकि हम ऐसे ही बेहतर कंटेंट ही डिलीवर करने वाले हैं इन फ्यूचर ऑल्सो। चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच।